राधे राधे कृष्ण कन्हैया, गोपाल प्यारो मुरली बजैया।
जय श्री राधे, जय श्री राधे। श्री राधा मान बिहारी लाल एवं श्री श्री बाबा महाराज के श्री चरणों में प्रणाम। श्लोक संख्या 240। उच्छिष्टामृतभुक्तवैव चरितं शृण्वंस्तवैव स्मरन्। पादम्भोजरजस्तवैव विचरन् कुञ्जास्तवैवालयान्। गायन् दिव्यगुणांस्तवैव रसदे पश्यंस्तवैवाकृतिं। श्री राधे तनुवाङ् मनोभिरमलैः सोऽहं तवैवाश्रितः। प्रस्तुत श्लोक में शरणागति का स्वरूप ग्रंथकार के द्वारा बताया जा रहा है। पूर्व श्लोक में सखी के द्वारा ये बताया गया था कि श्री राधा रानी के चरणों का जो दास्याधिकार उत्सव है, वो लक्ष्मी जी, ब्रह्मा जी, श्री मा, श्रीदामा आदि सख्य वर्ग, इन सब के लिए भी दुष्प्राप्य है, अर्थात इनको भी वह नहीं मिल सका। उसी दास्याधिकार उत्सव की योग्यता सखी चाह रही है और प्रार्थना कर रही है कि ऐसा जो दुर्लभ एकांतिक दास्य है वह कैसे मिले। यद्यपि सखी भाव से तो इस दास्याधिकार उत्सव में वह नित्य ही स्थित है, किंतु साधकों की दृष्टि से आचार्य रूप में प्रतिष्ठित होकर, कृपा भाव से प्रेरित होकर यहाँ सखी ने सभी साधकों के लिए यह बताया है कि श्री राधा रानी का एकांतिक दास्याधिकार उत्सव जो है वह तो सर्वात्म भाव से गौर ज्योति श्री राधा रानी का आश्रय लिए बिना प्राप्त नहीं हो सकता है। तो वह आश्रय श्री जी के चरणों में हमारा कैसे बने, तो उसके लिए यहाँ इस श्लोक में बताया गया है कि राधा रानी का आश्रय किस तरह से लिया जाए। श्लोक का भाव है, हे श्री राधे, हे दिव्य दास्य रस देने वाली, आपके अमृत रूप उच्छिष्ट को, जूठन को लेती हुई, आप ही के चरित्रों को सुनती हुई, आपके ही रासस्थल कुंजों में विचरण करती हुई, आपके ही दिव्य गुण समूहों का गान करती हुई, आपकी ही रसमयी छवि का दर्शन करती हुई, अर्थात भावना से दर्शन करती हुई, शुद्ध काय, मन और वचन द्वारा मैं आप ही की आश्रता हूँ। श्री जी के अन्य आश्रय की सिद्धि किस तरह से होगी जब सभी इंद्रियों का विषय श्री राधा रानी ही बन जाएंगी। यहाँ हे यहाँ राधा रानी को श्री राधे संबोधन किया है। श्री राधे से यहाँ सखी कहना चाहती है, वैसे तो रात धातु का प्रयोग संसिद्धियों को पूर्ण करने में होता है, जो सभी मनोरथों को सिद्ध करने वाली हैं। तो यहाँ उनको राधा जो कहा है वो इसलिए कहा है कि आप ही दास्य रस को प्रदान करने वाली हैं, अर्थात आपके अतिरिक्त दास्य रस को देने में अन्य कोई समर्थ नहीं है। ऐसी दास्य रस को देने वाली हे श्री राधे, आपकी ही अमृत तुल्य जूठन प्रसादी को ग्रहण करके आपके ही चरित्र को सुनता हुआ, आपके ही चरण कमल की रज का ध्यान करता हुआ, आपके ही विहार स्थल कुंजों में विचरण करता हुआ, आपके ही दिव्य गुणों का गान करता हुआ, आपके ही स्वरूप का दर्शन करता हुआ, अपने निर्मल शरीर, वाणी और मन से मैं आपके ही आश्रित हूँ। तो यहाँ पुल्लिंग के सब क्रियापद हैं। यहाँ ग्रंथकार सखी भाव से प्रेरित न होकर आचार्य भाव से प्रेरित होकर साधकों के कल्याण की दृष्टि से कह रहे हैं कि राधा रानी का आश्रय कैसे बनेगा। यहाँ जीभ, कान, मन, पैर और वाणी, इन सभी अंगों का कर्तव्य बताया, किंतु हाथ और नासिका का नहीं बताया। यद्यपि ये दोनों अंग भी सेवा के लिए बड़े ही उपयोगी हैं, किंतु यहाँ जो तनु शब्द कहा है, तनु वंग तनु वांग मनो भी अमल ही, तो तनु में शरीर में संपूर्ण शरीर के सभी अवयव आ जाते हैं। तो ऐसा ना समझें कि कुछ ही अंगों का सेवा कार्य बताया, कुछ का तो बताया ही नहीं। तनु जो पद है, इससे संपूर्ण शरीर और शरीर, संपूर्ण शरीर से अभिप्राय कि शरीर के जो भी अवयव हैं, जो भी अंग हैं, उन सब का अंतर्भाव समझ लेना चाहिए। तो सबसे पहले कहा उच्छिष्टामृत भुक्तवैव।
अर्थात अमृत तुल्य जो आपकी जूठन महाप्रसादी है, यहाँ उसको खाने की अभिलाषा प्रकट की गई है। और ये जूठन प्रसादी जो है, अन्य अंगों द्वारा जब आवश्यक क्रिया या आवश्यक सेवा संपादित हो जाएगी, उसी के बाद जूठन मिलेगी। एकाएक जूठन तो नहीं मिल जाएगी, उसके लिए पाँव को चलना भी पड़ेगा, हाथ को भी हिलाना पड़ेगा प्रसादी ग्रहण करने के लिए। तो इस तरह से सेवा कार्यों में सभी अंगों का अंतर्भाव समझ लेना चाहिए। तो जूठी प्रसादी जब श्री राधा रानी अकृपा पूर्वक इस सखी को देती हैं, अर्थात जो प्रसाद राधा रानी के द्वारा उपभुक्त है, खा लिया गया है, उनकी उपयोग में ली गई जो माला है, सुगंधित द्रव्य आदि शेष वस्तुओं का ग्रहण करने से नासिका की सेवा भी समझ लेनी चाहिए। इस पूरे श्लोक में हाथ और नासिका का अलग से सेवा कार्य नहीं बताया है, लेकिन उसका सेवा भी, उसकी सेवा का अंतर्भाव भी समझ लेना चाहिए, क्योंकि आगे राधा रानी जब माला बनाना सखियों को सिखाती हैं, अथवा श्री राधा रानी की जो प्रसादी है, प्रसादी में एक तो उच्छिष्ट भी आ जाता है, भोजन भी आ जाता है, और प्रसाद में निर्माल्य भी आ जाता है, श्री जी की माला भी आ जाती है। तो उस सुगंधित निर्माल्य का गंध का आघ्राण तो नासिका से ही हो सकता है, इसलिए नासिका की सेवा भी इसमें आ जाती है। और यहाँ इस श्लोक में सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो तवैव पद का बार बार प्रयोग किया गया है। तवैव से तात्पर्य है आपके ही, अर्थात आप ही का जूठन, आप ही के चरित्र, आप ही की कुंजस्थलियों का मार्जन, ये सब मेरे द्वारा किया जाए, ऐसा मुझे सौभाग्य मिले। तो तवैव शब्द से यहाँ आचार्य की अथवा सखी की जो एक परम अनन्य निष्ठा है वह प्रकट होती है। वैसे भी शतककार ने कहा है, प्रबोधानंद सरस्वती पाद ने कहा है, प्रिया चरण नख ज्योति उद्भूत फेनस तव कमय तनुः। ये सखी, सखियों का जो शरीर है वो किससे बना है? राधा रानी के चरणों की नखत ज्योति से छिटकने वाले जो फेन हैं, उन फेनों से सखियों का शरीर बना है। इसलिए श्री राधा रानी के प्रति इनकी जो अनन्यता है वो स्वाभाविक है। इसके अतिरिक्त श्रीमद् राधा सुधानिधि जी के 242 संख्या के श्लोक में भी कहा है सखी ने कि हे स्वामिनी, हे श्री राधा रानी, आप ऐसी कृपा करें, माला ग्रंथन शिक्षया मृदु मृदु श्रीखंड निर्घर्षणा। इस प्रस्तुत श्लोक में यहाँ कहा है कि आप हे श्री जी मुझे विविध सेवा करने की आज्ञा दें और उन सब सेवाओं से प्रियतम को मेरे द्वारा आप कब प्रसन्न कराएंगी। तो यहाँ इस तरह के जो श्लोक प्राप्त होते हैं उनमें ये नहीं समझना चाहिए कि फिर अनन्यता तो बाधित हो गई, यहाँ तो प्रियतम को प्रधानता दे दी गई कि आप ऐसी सेवा मेरे से कब कराएंगे जिस सेवा से प्रियतम प्रसन्न हो जाएंगे। तो इस प्रकार के वाक्यों से सखियों की कोई अनन्यता बाधित नहीं होती है, क्योंकि ये सब प्रियतम की परिचर्या भी सखी द्वारा तब की गई है जब प्रिया जी ने उनको ऐसा करने का आदेश दिया है। और फिर इसमें अनन्यता बाधित नहीं होती, इसमें अनन्यता की पूर्ति होती है, क्योंकि श्री राधा रानी जिसमें प्रसन्न है तत्त कार्य सखियों के द्वारा हो रहा है। तो श्री जी की प्रसन्नता की ही वहाँ प्रधानता है, न कि प्रियतम की सेवा की। तो जब भी सखी ने अपनी तरफ से कुछ सेवा की है, जैसे कि श्लोक संख्या 114 में भी बड़ा सुंदर भाव सखी ने कहा है कि गोविंद के कथामृत में मेरा मन डूब जाए, यद गोविंद कथा सुधा रस हृदय चेतो मया जृंभितम, यत तद्गुण यत्वा तद्गुण कीर्तनार्चन विभूषाद्यैर्दिनम प्राप्यतम। मैंने गोविंद के कथामृत के रस के सरोवर में अपने चित्त को डुबा दिया है और उनके गुण कीर्तन, उनकी पूजा में भी जो अपना समय व्यतीत किया है। यत्यत प्रीतिरकारी तत्प्रिय जनेषु आत्यंतिकी तेन में, उनके प्रियजनों में भी मैं जो मैंने जो आत्यंतिक प्रेम किया है। गोपेंद्रात्मज जीवन प्रणयनी श्री राधिका तुष्यतु, उसका फल ये है कि गोपेंद्रात्मज नंद नंदन श्री कृष्ण की जो प्रणयनी श्री राधा रानी है वो मेरे ऊपर प्रसन्न हो जाएं। तो यहाँ जितनी भी श्री कृष्ण की परिचर्या की गई है उसकी जो परिसमाप्ति हो रही है वो राधा रानी की प्रसन्नता में हो रही है। इसीलिए साध्य जो है वो श्री राधा रानी की प्रसन्नता है, बाकी सब कुछ साधन है। तो श्री जी प्रसन्न हों इस भाव से गोपियाँ श्री कृष्ण की सेवा भी करती हैं, उनके कथामृत में अपने चित्त को डुबो भी देती हैं, किंतु इससे गोपियों का कोई अनन्यता इससे बाधित नहीं होती है। तो यहाँ सखी कह रही है तवैव, आप ही का उच्छिष्ट जो जब आपने भोजन कर लिया है, अब श्री जी और श्याम सुंदर जब विराजते हैं भोजन के लिए प्रिया प्रियतम, तो प्रिया जी स्वयं भोजन नहीं कर लेती हैं, प्रिया जी कौर उठाती हैं तो प्रियतम को भोजन कराती हैं, और प्रियतम कौर उठाते हैं तो प्रिया जी को भोजन कराते हैं। तो यहाँ शिष्ट माने जो बचा हुआ है, प्रियतम ने हे प्रिया जी जब आपको अपने हाथ से भोजन कराया है, उसके बाद उसमें जो शिष्ट रहा है, जो बच गया है, उसको उच्छिष्ट कहा जाता है। प्रियतम ने जब उसका स्वाद ले लिया तो वह हो गया उच्छिष्ट। पहले तो प्रियतम ने प्रिया जी को खिलाया, उससे बचा तो इसलिए उसको उसका नाम हुआ, उसकी संज्ञा हुई शिष्ट। और जब प्रियतम ने श्री जी का पाया हुआ स्वयं पा लिया तो अब वो हो गया उच्छिष्ट। तो भोजन के समय प्रिया प्रियतम दोनों के द्वारा व्यक्त किए गए आनंद से युक्त जो उच्छिष्ट है वही फिर अमृत रूप हो जाता है, जिसको उच्छिष्टामृत इस श्लोक में कहा है।
उस अमृत को भी सखी कह रही है, अन्य भावों की तरफ़ बिना कोई ध्यान दिए, प्रधानतया केवल आपकी ही दृष्टि से मैं खाती हूँ, तवई वो जो पद है बहुत महत्वपूर्ण है। यद्यपि आपके पाने के बाद उसे प्रियतम ने पा लिया है और फिर अब जब वह उच्छिष्टामृत मुझे मिला है तो मैं तो उस प्रसाद को, उस उच्छिष्ट को केवल इस दृष्टि से खाती हूँ कि ये प्रिया जी का उच्छिष्ट है। अर्थात एक बड़ी सु अनन्यता का एक बड़ा उच्चतम भाव यहाँ दर्शाया गया है। यद्यपि वह उच्छिष्ट प्रियतम का भी है, लेकिन सखी तो यही सोच के खाती है, इसी दृष्टि से उसको पाती है कि ये श्री राधा रानी का उच्छिष्टामृत है। तो यहाँ आचार्य रूप में ये सब बातें सखी कह रही है, इसलिए पुल्लिंग की क्रियाओं का भी इस श्लोक में सर्वत्र प्रयोग हुआ है। जैसे तवई वाश्रतः, आश्रता न कह के या आश्रतः कहा है, मैं तो क्योंकि तवई वाश्रतः, मैं तो आप ही की आश्रित हूँ, इसलिए आप ही का उच्छिष्टामृत आप ही की दृष्टि से मैं पा रही हूँ। तो यहाँ जो पुल्लिंग का क्रियापद है वो ये दिखाता है कि यहाँ आचार्य रूप में प्रतिष्ठित होकर सखी ने सभी साधकों के लिए निर्देश किया है कि राधा रानी के चरणों में यदि अनन्य आश्रय बनाना है तो उसकी क्या पद्धति है, वो यहाँ आचार्य रूप में प्रतिष्ठित होके ग्रंथकार बता रहे हैं। तो इस तरह से सखी यहाँ कह रही है कि आप ही का उच्छिष्टामृत मुझे मिले, उसके बाद तवैव चरितम चरितम शृण्वस्तवैव, आप ही के लीला चरित्रों को सुनता हुआ। यूँ तो प्रिया और प्रियतम दोनों की कथाएँ अलग नहीं हैं, क्योंकि ये युगल लीला होती है, साथ साथ होती है। तो यहाँ सखी कह रही है कि मैं तो आप ही के लीला चरित्रों को गाती हूँ या सुनती हूँ। तो कहने का अभिप्राय ये है कि वैसे तो रसिक शेखर सदैव राधा रानी की गोद में ही विराजते हैं, क्षण मात्र के लिए भी वो विलग नहीं होते। जैसा कि पहले श्लोकों में आ चुका है कि यहाँ नित्य निकुंज लीला में तो विच्छेद के आभास मात्र से बाह्य और आभ्यंतर दोनों ही प्रलय की ज्वाला में धधकने लगता है, विच्छेद तो है ही नहीं। फिर यहाँ सखी ऐसा कैसे कहती है कि मैं तो आप ही के लीला चरित्र गाती हूँ, क्योंकि प्रिया जी की कोई भी लीला प्रियतम के बिना पूर्ण नहीं हो सकती और प्रियतम की कोई भी लीला प्रिया जी के बिना पूर्ण नहीं है। तो यहाँ तवैव से ये तात्पर्य है कि यहाँ सखी का राधा रानी के प्रति परम स्नेह दिखाया गया है कि श्री राधा रानी का, श्री राधा रानी के प्रति सखी की विशेष ममता है, विशेष आसक्ति है, अथवा ये कह लो कि प्रिया जी के प्रति विशेष एक पक्षपात है। तो इस पक्षपात रखने के आग्रह में उसे एक विलक्षण रस का आस्वाद मिलता है, क्योंकि कोई भी लीला में रस तभी बनेगा जब उसके दो पक्ष होंगे और एक पक्ष से कोई क्रिया हो, फिर दूसरी से प्रतिक्रिया हो, तभी लीला में रस बनता है। इसलिए यहाँ श्री राधा रानी के प्रति एक पक्षपात दिखाया है ताकि विलक्षण रस का आस्वादन उसको प्राप्त हो। यहाँ कोई तत्व की दृष्टि से भेद नहीं किया है, रसास्वाद की दृष्टि से भेद दिखाया गया है। तो यहाँ तवैव से ये कहना चाहती है कि आप ही की लीला दृष्टि लीला चरित्र को मैं सुनूं, ताकि प्रियतम भी मेरी बात को सुनकर और श्री राधा रानी के प्रधान भाव को देखकर मुंह भर भर के प्रशंसा करें और अनुग्रहित करें। क्योंकि प्रियतम को भी राधा रानी में मेरी प्रगाढ़ आसक्ति होगी तो इस बात से प्रियतम को भी प्रसन्नता होगी, और प्रियतम में हमारी प्रगाढ़ आसक्ति होगी तो इस बात से श्री राधा रानी को प्रसन्नता होगी। तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए यहाँ सखी ने एक एक पद कहा है। प्रसाद ग्रहण करते समय सखी देखती है कि यद्यपि दोनों एक ही थाल में भोजन कर रहे हैं, लेकिन थाल के जिस भाग में प्रिया जी भोजन करती हैं उधर से ही प्रियतम उनकी जूठन ग्रहण करते हैं। तो ऐसे समय में सखी प्रियतम को लक्ष्य करके कटाक्ष करती है। प्रिया जी के पीने से जो पानी बचा रहता है उसे सखी और श्री कृष्ण दोनों जिद करके पहले पीना चाहते हैं। तब इस झगड़े का न्याय कर, कराने के लिए प्रिया जी के पास पहुंचते हैं। तब प्रिया जी प्रियतम से कहती हैं, प्रियतम जिद करने से, आग्रह करने से क्या लाभ है? इस संबंध में अधिकारिणी तो सखी ही है, आप नहीं हैं, इसलिए ये जो चाहती है वह इसको दे दीजिए। इसी प्रकार की बात कहकर पीने के पात्र को उठाने के लिए जब प्रियतम त्वरित होते हैं, जल्दीबाजी करते हैं, तो जब प्रिया प्रिया श्री राधा रानी उनको आज्ञा देती हैं कि सखी जो चाहती है वैसा ही करो, तो जल्दी से पात्र उठाते हैं पानी का, किंतु उसके पूर्व ही आज्ञा हो जाती है कि सखी को, सखी इसकी अधिकारिणी है, उसको यह दे दिया जाए। तब श्याम सुंदर सखी को प्रिया जी की आज्ञा से वह श्री राधा रानी का जो उच्छिष्ट जल है वह दे देते हैं। तब प्रियतम ताना मार मार के सखी से परिहास करते हुए कहते हैं, ठीक है कोई बात नहीं, आज समय तुम्हारे अनुकूल है, लेकिन कल हमारे भी अच्छे दिन आएंगे। फिर प्रियतम राधा रानी से प्रार्थना करते हैं, हे स्वामिनी जू, आप तो निष्कपट रूप से ही बड़ी सुंदर हैं, आपकी निष्कपटता ही तो आपकी सुंदरता है, फिर आपके लिए इस प्रकार का छलावा शोभा नहीं देता। जब ये जलपात्र मैंने पूर्व में उठा लिया तो सखी को देने का अधिकार इसको क्या बनता है? तो जिसने वस्तु पहले ली है उस पर उसका प्रथम अधिकार होना चाहिए। तो इस तरह की जब श्री राधा रानी का उच्छिष्टामृत कोई पाएगा तो भोजन करते समय जो घटित घटना है, जो लीला है, वो उस लीला का जो स्फुरण है या स्मरण है वो स्वयं ही होने लगेगा। तो वह उसी लीला का यहाँ ये छोटा सा भाव टीकाकार ने व्यक्त किया। फिर आगे ग्रंथकार कहते हैं, तवैव स्मरण पदाम्भोज रजः, आपके ही चरण कमलों के पराग का मैं स्मरण करूं।
अर्थात आप ही के चरण कमलों का मैं ध्यान करूं। अब ध्यान तो श्री चरणों में जो राधा रानी ने आभूषण धारण कर रखे हैं, या महावर की जो लालिमा है, या नखचंद्रों की जो शोभा है, तो इन सब का इन सब का ध्यान करना चाहिए। पर यहाँ कह रहे हैं कि मैं आपके चरणों की रज का ध्यान करूं, क्योंकि दास्य वृत्ति होने के कारण आखिर में तो दृष्टि श्री चरणों की रज पर जाकर ही टिक जाती है। इसी से दास्य भाव की के की पत, का पता चलता है। तो इस तरह से सखी राधा रानी की चरण रज के विविध प्रभावों का स्मरण करती है। ये वही रज है जिसकी वंदना स्वयं श्री कृष्ण भी किया करते हैं, जिस चरण चिन्ह को देखने की इच्छा स्वयं श्याम सुंदर भी करते हैं, ये वही चरण रज है। आगे कह रहे हैं विचरण, अर्थात मैं पैरों से भी आपके ही स्थान में घूमूं, अर्थात आपने जहाँ लीलाएं की हैं उन्हीं कुंजों में मैं भ्रमण करता रहूं। वृंदावन के यूं तो सब निकुंज कुंज आपके ही हैं। यहाँ इस भावना से वृंदावन की कुंज निकुंजों में घूमना चाहिए कि यहाँ हमारी प्राण प्रिया श्री राधा रानी विराजती हैं, यहीं रहस्यात्मक लीलाएं हुई हैं। इस भाव को रखकर ही धाम में रहना चाहिए और धाम में घूमना चाहिए, ताकि धाम के प्रतिकूल कोई भी आचरण हमारे द्वारा न बने। इस भावना के साथ धाम में विचरण करना चाहिए। फिर आगे बोले गायन दिव्य गुणांस्तवैव, केवल धाम में इसी तरह घूमे ही ना, घूमते हुए आपके ही अलौकिक गुणों का मैं गान करता रहूं। कैसे गुण हैं जो उज्जवल हैं, सुंदर हैं, अलौकिक हैं, अनंत हैं, जिन गुणों की समता संसार में कोई नहीं कर सकता, उनसे अधिक क्या होगा। श्री प्रिया प्रियतम के, श्री प्रिया जी के ऐसे उन अनंतानंत गुणों को गाते हुए ही इन कुंज निकुंजों में विचरण करें। तवैव आपके ही गुण गाऊं। यहाँ तवैव शब्द से अभिप्राय है कि यद्यपि प्रिया जी आपके गुणों में प्रियतम के भी गुण सम्मिलित रहेंगे, पर उन गुणों की समाप्ति भी आपके ही गुणों में होती है। जैसे सुधानिधि जी के प्रथम श्लोक में ही भाव आया है, योगींद्र दुर्गम गतिर मधुसूदनो भी, जो श्री कृष्ण योगींद्रों के लिए भी दुर्गम जिनकी गति है। इस शब्द से ऐसा पता चलता है कि यहाँ राधा रानी की महिमा सुनाने बैठे हैं कि कृष्ण की महिमा, लेकिन श्री कृष्ण की महिमा की परिसमाप्ति भी राधा यश में होती है। यहाँ श्री कृष्ण को बताया है जिनकी गति योगींद्रों के लिए भी दुर्गम है, ऐसे उन श्री कृष्ण को भी जिस वृषभानुपुर की दिशा से आई हुई हवा धन्याति धन्य बना देती है, कृतार्थ कर देती है, तो श्री कृष्ण यश की परिणति भी आखिर में यहाँ राधा यश में हो रही है। तो सखी कह रही है कि मैं गुण ऐसे गाऊंगी जिनमें आपके भी गुण हों और प्रियतम के भी गुण हों, किंतु जहाँ जहाँ भी प्रियतम के गुण गाए गए हैं वो सब गुण आपका उत्कर्ष बताने के लिए ही गाए गए हैं, क्योंकि ये वही प्रियतम हैं जो आपके चरण रज के आश्रय में रहना चाहते हैं या आपके रज को ढूंढा करते हैं। तो श्याम सुंदर का जितना भी यश है वह यश श्री राधा रानी के यश का उत्कर्ष जताता है। ऐसे कृष्ण जिनकी अनंत महिमा है, पर वो कृष्ण भी श्री राधा रानी के दास्याधिकार को चाहते हैं। तो आखिर में जो यश की प्रधानता दिखाई पड़ती है वो राधा यश की दिखाई देती है। तो आगे सखी कह रही है, रसदे, हे श्री राधे, जब मैं सेवा करती हूँ तो उस समय उन्हें स्वीकार करके, यानी मेरी जो सेवा है, सेवा क्रिया है, उसको स्वीकार करके आप रस अर्थात आनंद प्रदान करती हैं। फिर आगे बोले आकृतिम, आकृति का अर्थ है समय समय पर कभी आपके मुख पर प्रसन्नता दिखाई पड़ती है, कभी कभी कोप लीला भी दिखाई पड़ती है, कभी मान और कभी विलास के हाव भाव भी दिखाई पड़ते हैं, जिनसे आपकी जो आकृति है वो बड़ी मधुर हो जाती है। तो अनेकानेक हाव भाव दिखाई देते हैं, उनसे हर क्षण आपकी आकृति दर्शनीय होती रहती है। तो पश्यंस तवैव आकृतिम, आपकी ऐसी ही हर क्षण नई होने वाली आकृति को ही मैं देखता रहूं, देखता हुआ। केवल सौंदर्य से मतलब मैं केवल उसे ही दृष्टि से देखती हूँ, यानी आपके सौंदर्य को ही दृष्टि से देखती हूँ और मुझे कुछ दिखाई नहीं पड़ता है। हे श्री राधे, अब संबोधन देते हैं, श्री राधे तनुवांग मनोभिरमलई सोहम तवैवाश्रितः। श्री का अर्थ है अनेक प्रकार की, अनेक समय की शोभा से जो संपन्न है। अनेक अनेक लीला काल में जो अनेक अनेक प्रकार की आपकी शोभा हुई है, उस शोभा श्री से आप संपन्न हैं। ऐसी हे स्वामिनी, हे श्री राधे, मैं जब से पैदा हुई हूँ तब से मैंने हे श्री राधे इसी नाम का मनन और अनुशीलन किया है। अर्थात राधा नाम के अलावा न मैंने कुछ सुना है, न बोला है, न जाना है। ये राधा नाम ही मेरा एकमात्र आश्रय महामंत्र है। तो अपने निर्मल शरीर, वाणी और मन से मैं आपके आश्रित हूँ। तो निर्मल शरीर से क्या कहना चाहती है यहाँ सखी? यहाँ ग्रंथकार शरीर की निर्मलता का के से ये बताना चाहते हैं कि अन्य प्रकार के जो संसार में साधन हैं या माध्यम है, ज्ञान है, भक्ति है, इनकी ओर मेरी कभी भी प्रवृत्ति नहीं हुई है। अर्थात मेरा शुद्ध जो चित्त है वो जन्म से आपके ही नाम को पकड़े हुए है और कोई मैंने कोई साधन, कोई माध्यम किसी का आश्रय नहीं लिया है। जन्म से केवल राधा नाम को ही सुना है, गाया है और इसी की चर्चा की है। अथवा निर्मलता इस बात की भी है कि इस शरीर, वाणी और मन से मैंने बिना किसी छिपाव के, बिना किसी कामना के आपका आश्रय लिया है। निष्कपट भक्ति ही निर्मल भक्ति है।
शरीर में या वाणी में या मन में जितनी निष्कपटता होगी उतनी ही निर्मलता होगी। तो यहाँ वह निर्मलता से ये भी बताना चाहती है कि मेरा आपसे किसी भी प्रकार का दुराव या छिपाव नहीं है। केवल आपके प्रति अनन्य निष्ठा रूपी अमृत के तीर्थ में अवगाहन करके मैंने अपने आप को शुद्ध बनाया है। तो सखी के द्वारा यह आत्मनिवेदन इस ढंग से किया गया है जैसे कि वो प्रिया प्रियतम के चरण स्पर्श करते हुए मानो शपथ खा के ये सब बातें कह रही है कि मैंने नेत्रों से आप ही को मैं देखता हुआ, वाणी से आप ही को गाता हुआ, आप ही के केली कुंजों में घूमता हुआ, आप ही का उच्छिष्ट लेता हुआ, मैं सर्वात्म भाव से आप ही के चरणों का आश्रित हूँ। तो मानो शपथ खा के ये वो ये सब बात बता रही है। यहाँ जो तवैव क्रियापद है वो अन्य विषयों का निराकरण कर देता है। आप ही का उच्छिष्ट अर्थात उच्छिष्ट के अतिरिक्त मैंने आज तक कुछ खाया ही नहीं है। आप ही के लीला कुंजों का मार्जन किया है, अर्थात मेरे शरीर से आपकी सेवा परिचर्या के अतिरिक्त अन्य कोई कार्य हुआ ही नहीं है। तो यहाँ जो तवैव क्रियापद है, तव माने तुम्हारा या आपका और एव यानी ही, अर्थात आपका ही। तो यहाँ अन्य जितनी भी क्रियाएं हैं या सांसारिक बातें हैं या काम हैं, उन सब का निषेध अपने आप हो जाता है। तो उन सब का निषेध हो गया तो शरीर मन वाणी वैसे ही निर्मल हो गई। तो ऐसे निर्मल शरीर वाणी और मन जिससे आज तक कभी भी संसार के जो काम में नहीं आया है, जो केवल आप ही का कार्य जिस शरीर मन और वाणी ने किया है, उससे मैं सर्वात्म रूप से आप ही के चरणाश्रित हूँ। मेरे तन मन वाणी की एकमात्र हे श्री राधे आप ही गति हैं। सोहम तवैवाश्रित सह अहम, ऐसा मैं जो कि बाहर से और भीतर से आपके ही आश्रित हूँ। बाहर भीतर से तात्पर्य है आचार्य रूप में भी हूँ तो भी आपके आश्रित हूँ और अंतरंगा सखी रूप से हूँ तो भी आपके आश्रित हूँ। तो यहाँ इस शब्द से एक अनन्यता का विलक्षण अभिमान दिखाई पड़ता है, आपके ही आश्रित हूँ। तो पद्य के प्रत्येक वाक्य में तवैव शब्द से अन्य विषयों का, अन्य कार्यों का स्पष्ट रूप से निराकरण हो जाता है। सच तो ये है कि ग्रंथकार यहाँ साधकों को यही बताना चाहते हैं कि अन्य सभी कार्यों का, विषयों का निराकरण कर लो और तनमन वाणी से निश्चल रूप से श्री केवल श्री राधा रानी के चरणों का आश्रय ले लो। इसी आश्रय की सिद्धि के बाद दास्याधिकार में उत्सव, दास्याधिकार उत्सव प्राप्त होगा। अब बाह्य पक्ष में इस, ये तो अंतरंग पक्ष हुआ। अब बाह्य पक्ष में इस श्लोक का अर्थ करते हैं। यहाँ आचार्य पद, आचार्य चरण जो हैं वो सोचते हैं कि हे श्री राधे, यदि आपको लगता है कि मैं आपकी सेवा नहीं कर सकता तो मेरी अनन्य भावना के संबंध में मेरा मन ही साक्षी है। कथनचित आपको लगे कि इसका तनमन वाणी पूर्ण रूप से मुझ में समर्पित है या नहीं है, केवल दास्य अधिकार ही चाहता हो, मन इधर उधर हो, तो हे श्री राधे, आपकी अनन्य भावना के संबंध में मेरा मन ही साक्षी है। मैं आपको और किस तरह से बताऊं, आप स्वयं देख लीजिए। मेरे तन मन वाणी की गति आप ही हैं, मेरी और कोई गति नहीं है। इसलिए मैं सब प्रकार से आपकी सेवा में आपके द्वारा योग्य बनाया जा सकता हूँ। आप कृपा करें, ये दास्याधिकार उत्सव मुझे प्रदान करें। अब साधकों के लिए यहाँ ध्यान देने योग्य है ये सेवा का क्रम। इस श्लोक में साधकों की दृष्टि से बड़ा सुंदर क्रम बता रहे हैं। इस श्लोक में सबसे पहला पद आया था उच्छिष्टामृत भुक्त तवैव। यदि सेवा के क्रम के हिसाब से देखा जाए तो भी सबसे पहला काम उच्छिष्ट प्रसादी ग्रहण करना है। यानी जिसे भी श्री राधा रानी के चरणों का दास्य लेना है, सबसे पहला कार्य है उनकी उच्छिष्ट प्रसादी ग्रहण करे, क्योंकि शारीरिक धर्म का निर्वाह किए बिना सेवा संबंधी कोई भी काम नहीं हो सकता है। अगर शरीर ही नहीं रहेगा तो सेवा कैसे कर पाएंगे? तो भोजन जो है वो साधारणतया सबके लिए आवश्यक है। कहने का आशय यह है कि जिस शरीर से श्री जी की सेवा की जाएगी, साधक को चाहिए कि सब प्रकार से उस शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अवश्य ध्यान रखे, क्योंकि शरीर के बिना कोई भी सेवा धर्म या कोई भी पुरुषार्थ की सिद्धि नहीं हो सकती है। इसलिए यहाँ सबसे पहला काम बताया राधा रानी की उच्छिष्ट प्रसादी लो, अर्थात युक्त आहार विहार के लिए मानो यहाँ निर्देश किया गया है। उसके बाद जब पेट में कुछ पड़ जाए, किंतु इसका मतलब ये नहीं है कि फिर प्रसाद प्रसाद कह के केवल अपनी पेट की भक्ति करने लग जाएं। श्री जी की भक्ति तो छूट जाए और बस प्रसाद के नाम पर जीव की भक्ति होने लग जाए। यहाँ ये सब बातें शरीर जितने में चलता रहे उतने में श्री राधा रानी के प्रसाद को ग्रहण करे। उसके बाद पेट में जब कुछ पड़ जाए तो फिर आपके चरित्रों को सुने। तो अगला पद दिया है चरितम शृण्वस्तवैव, आपके चरित्रों को निरंतर सुना जाए। नवधा भक्ति में भी चरित्र श्रवण को बड़ी प्राथमिकता दी है, क्योंकि श्रवण के बिना किसी भी मार्ग को जाना नहीं जा सकता है। आप कहीं भी प्रतिष्ठित होना चाहते हैं, उसके लिए उस मार्ग या उसकी पद्धति के विषय में जानना अनिवार्य है, आवश्यक है। उसके बाद आता है स्मरण। तो आगे कहते हैं ग्रंथकार, स्मरण पादम भोज रजः तवैव। जो कुछ सुना है अब उसका मनन तो कर, कर, करना ही चाहिए। तो अब क्या मनन करें? बोले चरणों का यश सुना है, अब चरणों का मनन करो। अब कमल का पराग हवा में उड़कर चारों ओर जब बिखर जाता है तो उसी से उस कमल की कोमलता के गुण का परिचय मिलता है। इसी प्रकार यहाँ चरण रज से तात्पर्य है उनके चरणों के यश से। राधा रानी के चरणों का यश सुना और उसी चरणों के यश का स्मरण करो, उसी का मनन करो। अथवा वन विहार के प्रसंग में जो राधा रानी के चरणों में लगी हुई रज है उस रज का ध्यान करो। अथवा श्री वृंदावन ये भूमि श्री जी के जिन चरणों से चिन्हित है उन कुंजस्थलियों की रज का ध्यान करो।
साक्षात तो राधा रानी की चरण रज सामने है नहीं तो जो कुंजस्थलियां हैं, यानी धाम की जो रज है, इसी रज का नेत्र बंद करके ध्यान करो। इसके बाद उन चरण चिन्हों के दर्शन के निमित्त, जब रज के दर्शन तो प्रत्यक्ष रूप में सब जगह हो ही रहे हैं, धाम में जो भी रज है वो सब प्रिया जी के चरणों से चिन्हित रज है, ये विश्वास होना चाहिए। तो फिर उन चरण चिन्हों के दर्शन के निमित्त अब साक्षात चरणों के दर्शन कैसे हों, तो बोले जो श्री वृंदावन के कुंज प्रदेश हैं उनके आसपास घूमो। जैसे इन्हीं चरणों की रज के चिन्हों से गोपियों ने भी श्री श्याम सुंदर को जब रास में अंतर्धान हुए हैं तो इसी रजरानी की कृपा से कृष्ण को फिर से पाया है। तो रज का आश्रय लो, कुंज प्रदेशों के आसपास घूमो, जैसा कि सुधानिधि जी में कहा भी है, राधा पदांक विलसन मधुरस्थली के। ये भूमि कैसी है जो राधा रानी के चरण चिन्हों से शोभायमान है, श्री जी के चरण चिन्हों से ये मंडित है। ऐसे श्री वृंदावन में ही निरंतर मेरा मन रमण करता रहे, मेरा मन इन्हीं कुंज निकुंजों में घूमता रहे। तो उसके बाद कुंजस्थलियों में जो विविध क्रीड़ाओं को सूचित करने वाले चिन्ह हैं, यानी इन धीरे धीरे इन्हीं कुंज निकुंजों में श्री प्रिया प्रियतम के जो चिन्ह अभी अव्यक्त हैं, हमें प्रकट दिखाई नहीं दे रहे हैं, पर यहाँ भूमि चरण से चिन्हित तो है ही, पर अभी हमें दिखाई नहीं पड़ रही है। पर धीरे धीरे जब इस धाम का आश्रय लिए जाएगा, निरंतर इन कुंजों में घूमा जाएगा उन चरण चिन्हों की दर्शन की अभिलाषा से, तो वे एक ना एक दिन वो चरण चिन्ह इस भूमि में दिखाई पड़ेंगे। और उन चिन्हों को देखकर कैसे चिन्ह जब अपने आप, जैसे गोपियों को कहीं राधा रानी के श्याम सुंदर के गढ़े हुए चिन्ह भूमि में ज़्यादा दिखाई पड़े हैं, कहीं घुटनों के चिन्ह, कहीं पंजों के चिन्ह रास पंचाध्यायी में आया है। तो श्री श्याम सुंदर के चरण चिन्हों से ही गोपियों ने तत्तल लीलाओं का अनुमान लगा लिया। यहाँ उन्होंने पुष्प संवारे हैं केशों में, यहाँ फूल तोड़े हैं, यहाँ श्री जी को कंधों कंधे पर बिठाया है। तो इन क्रीड़ाओं का गान करने वाले पक्षियों जन जो हैं, उनको उनकी वाणी सुनकर मन में विविध भावों का स्फुरण होगा। जब आप वन में या कुंज निकुंज में घूमेंगे तो इन लीलाओं का जिन पक्षियों ने दर्शन किया है, वे पक्षी भी इस भूमि के साधारण नहीं हैं। निरंतर उनकी चहचहाट में, उनके गुंजार में श्री प्रिया प्रियतम की लीला का ही स्फुरण होना चाहिए। अर्थात ऐसा प्रतीत होना चाहिए कि ये ध्वनि नहीं कर रहे हैं, ये तो श्री युगल सरकार की लीला गा रहे हैं। जैसा कि पूर्व के पद्य में आ चुका है, राधा यशो मुखर मत खगावली के। यहाँ के जो खग हैं, जो पक्षी हैं, वो भी केवल श्री जी का यश गाते हैं, अन्य कुछ ध्वनि नहीं करते हैं। तो इस तरह से जब राधा रानी के कीर्ति गान से मुखरित मत्त पक्षी समूह से युक्त वृंदावन में जब घूमेंगे, विचरण करेंगे और राधा रानी के दर्शन की प्रबल उत्कंठा जब मन में होगी और उस उत्कंठा से उपासक जब प्रेम में मत्त हो जाएगा, तो फिर ये असंभव नहीं है।
कि राधा रानी कृपा से द्रवित होकर उन्हें दर्शन दे दें, अर्थात श्री जी उन्हें निश्चित रूप से दर्शन देंगी। और जब श्री राधा रानी जब इस तरह से उपासक घूम रहा है तो राधा रानी तत्काल उसे दर्शन दे देती हैं। और उस समय प्रिया जी के जिस स्वरूप का दर्शन यहाँ आचार्य ने किया है तो उस दर्शन को करने के बाद ही उनके मुख से ये उद्गार निकला है कि पश्यंस तवैवाकृतिम तवैवाकृतिम, अर्थात आप ही की आकृति को देखता हुआ। तो अर्थात इससे स्पष्ट होता है कि अब तक जो उपासना की गई, श्री जी का उच्छिष्ट लिया गया, कुंज निकुंजों में घूमा गया, चरण रज का आश्रय, धाम के रज का आश्रय, उसका फल क्या हुआ कि राधा रानी प्रकट होकर राधा रानी ने साक्षात्कार करा दिया। प्रिया जी के प्रकट हो जाने पर उनके आराध्य स्वरूप का ही तवैव आकृतिम से यहाँ तात्पर्य है कि आप जब मेरे सन्मुख आएंगी तो आपके माधुर्य में स्वरूप का ही मैं दर्शन करना चाहता हूँ, न कि किसी ऐसे स्वरूप का जिसमें भगवत्ता प्रधान हो। अर्थात मैं महात्म ज्ञान से प्रेरित होकर दर्शन नहीं चाहता, मेरा मन आप में इस तरह से अनुरक्त हो जाए कि मैं आपके दर्शन के बिना जी ना पाऊं। मैं प्रेम पूर्वक आपका दर्शन चाहता हूँ, आपकी महिमा सुनकर आपका दर्शन नहीं चाहता हूँ। तो इस तरह से जब प्रिया जी दर्शन दे देंगी तो दर्शन पर्यंत संपूर्ण किया क्रियाओं का यहाँ इस तरह से वर्णन किया गया है। श्री राधा रानी का दर्शन क्या होगा, इसके कैसे होगा, इसके लिए पूर्व का जो इस पद्य के जो पद हैं उनको ध्यान पूर्वक उनका मनन करना चाहिए, अमल करना चाहिए। और वैसे भी मनुष्य के सब कल्याणों की अवधि मेरे दर्शन है, ऐसा कहा है शास्त्रों ने। सर्वश्रेय परश्रामः पुंसो मद्दर्शनावधि। संसार में भगवान के दर्शन का नाम ही कल्याण है। जब श्री राधा रानी के दर्शन हो गए तो अब कौन सा कल्याण शेष रह गया? समस्त कल्याणों की अवधि श्री प्रिया जी के दर्शन में ही है। तो इस तरह से निर्मल यानी श्री राधा रानी से संबंधित सेवा कार्यों में निरत रहने वाले शरीर, वाणी और मन से सर्वांश रूप से हे श्री राधे, मैं आप ही के आश्रित हूँ। अब जिज्ञासा होती है कि राधा रानी की आकृति कैसी है, जिसे जान के जिसका ध्यान किया जाए और उन श्री राधा रानी की सेवा की योग्यता की इच्छा की जाए। यानी पहले जान तो लो कि श्री राधा रानी हैं कैसी, जिनकी सेवा की योग्यता चाहते हो। तो सखी अग्रिम श्लोक में अब बताएगी कि वो राधा रानी कैसी हैं अपने स्वयं के अनुभव के आधार पर। किंतु ये सब वर्णन पूर्व में ही टीकाकार कह रहे हैं कि ये सब शाखा चंद्र न्याय से जो अनुभव हो पाया है उसका कुछ कुछ ही मैं वर्णन कर सकी हूँ। अर्थात संपूर्ण रूप से श्री राधा रानी के स्वरूप का वर्णन तो कदापि संभव नहीं है।
तो श्री राधा रानी के स्वरूप की किस तरह भावना करनी चाहिए, अब राधा रानी के स्वरूप का वर्णन श्लोक संख्या 241 में यहाँ सखी के द्वारा किया गया है। क्रीडन मीनद्वयाक्षाः स्फुरदधर्मणि विद्रुमश्रोणिभार द्वीपायामान्तरालस्मर कलभ कलभकटारोपवक्षोरुहायाः गंभीरावर्तनाभि बहल हरि महाप्रेम पीयूष सिंधो श्री राधायाः पदाम्भोरुह परिचरणे योग्यतामेव मृग्ये। श्री राधा रानी का कैसा स्वरूप है जिनके दास्याधिकार उत्सव को तुम चाहते हो, उनके स्वरूप को पहले जान लो और उस स्वरूप को किस तरह ध्यान करना चाहिए, कैसा स्वरूप है, तो यहाँ उस स्वरूप का ध्यान इस श्लोक में बताया है। खेलती हुई दो मछलियों के समान जिनकी आंखें हैं, देदीप्यमान चमकते हुए लाल रंग के मूंगा मणि की तरह जिनके अधर हैं, जिनके मध्य भाग में नितंब भार ही द्वीप का विस्तार है। जिन श्री राधा रानी के श्री वक्षस्थल श्री स्तन मंडल ऐसे हैं जैसे कामदेव रूपी गज शावक के गंडस्थल हों, गहरी भंवर की तरह जिनकी नाभि है, श्री हरि के महाप्रेमामृत की नदी के समान उन श्री राधा रानी के चरण कमलों की परिचर्या की योग्यता को ही मैं ढूंढ रही हूँ। श्री जी के चरण कमलों की मैं सेवा कर सकूँ, उस सेवा की योग्यता को ही मैं ढूंढ रही हूँ। तो कैसी श्री राधा है? श्री राधायाह। श्री राधायाह का अर्थ है जो श्री कृष्ण सबके आश्रय हैं, उनको भी आश्रय देने वाली, उनकी भी रस प्राप्ति की इच्छा को पूर्ण करने वाली श्री राधा रानी है। ऐसी राधा रानी के चरण कमल की सेवा की योग्यता को मैं ढूंढ रही हूँ। अर्थात इस चिंता में हूँ कि मेरे जैसी अभिलाषा क्या किसी और ने भी पहले की है? यदि की है तो उसने जिन जिन साधनों को अपनाया है तत्त साधनों में लगकर मैं भी उस योग्यता को प्राप्त कर सकूँ। यहाँ सखी कहना चाहती है कि वे लोग धन्य हैं जो उसी वस्तु की आशा कर रहे हैं जिसे मैं खोज रही हूँ। अर्थात संसार में धन्य वे ही हैं जो राधा रानी के चरणों की सेवा के योग्य किस तरह से बना जा सकता है, इस प्रयत्न में लगे हुए हैं। वे ही लोग संसार में धन्य हैं। बाकी भौतिक वस्तुएं कमाने, अर्जित संग्रह करने वाले लोग ये धन्य कदापि नहीं हो सकते हैं। क्रम ये है कि सबसे पहले किसी वस्तु का ज्ञान होता है, उसके बाद उसको प्राप्त करने की इच्छा होती है और फिर उसकी प्राप्ति के अनुकूल प्रयत्न किया जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार श्री जी का ज्ञान और श्री जी की प्राप्ति की इच्छा ही कारण है।
और उनकी सेवा है कार्य। एक सिद्धांत है कि बिना कारण के कार्य नहीं हो सकता है। संसार में जो भी कार्य है उसके मूल में कोई ना कोई कारण अवश्य है, तो कार्य बिना कारण के नहीं होता है। अतः सर्वप्रथम हम उनके विषय में जानें, फिर उन्हें पाने की इच्छा करें, तब उनकी सेवा का अधिकार मिलेगा। सेवा का अधिकार तो कार्य है, उनको जानना और उनको पाने की तीव्र अभिलाषा होना कारण है। यदि उनको पाने की तीव्र अभिलाषा नहीं होगी तो सेवा में कदापि अधिकारी या अधिकृत नहीं हो पाएंगे। तो यह ध्यान रखने योग्य वस्तु है। इसलिए यहाँ श्री राधा रानी के विषय में ज्ञान कराया जा रहा है, वे कैसी हैं। तो अब श्री राधा रानी का वर्णन करते हैं। बहल हरि महाप्रेम पीयूष सिंधो। यहाँ श्री राधा रानी को घने श्री हरि के प्रेम रूपी अमृत की महानदी कहा है। बहल का अर्थ होता है अनवरत रूप से सदा बहने वाला, बिना किसी रुकावट के मार्ग में आने वाली सभी बाधाओं को चीरता हुआ अनवरत रूप से बहने वाला। क्या अनवरत रूप से बह रहा है? महाप्रेम पीयूष सिंधो। महाप्रेम का अमृत जहाँ, अमृत का समुद्र जहाँ बह रहा है, छोटी मोटी धाराएं नहीं, महाप्रेम के अमृत का समुद्र जहाँ बह रहा है। और बहल माने निरंतर बह रहा है। क्या बह रहा है? हरि महाप्रेम, श्री कृष्ण महाप्रेम अमृत का समुद्र जहाँ निरंतर हिलोरें ले रहा है। वो कैसा प्रेम है, कैसा विलास है? तो इस भाव को श्लोक संख्या 102 में ग्रंथकार पूर्व में बता चुके हैं। नो किंचित कृतमेव यत्र न नुतिर्नागो न वा संभ्रमो राधा माधवयो सकोपि सहज प्रेमोत्सव पातु वह। राधा रानी का कृष्ण के प्रति और श्री कृष्ण का राधा रानी के प्रति जो प्रेमोत्सव है, उसमें न तो किसी प्रकार की लेश मात्र भी बनावट है, न कोई स्तुति है, न अपराध है, न किसी तरह की भ्रांति है। इस तरह का राधा माधव का कोई अनिर्वचनीय स्वाभाविक प्रेमोत्सव है और वही प्रेमोत्सव यहाँ उसी प्रेमोत्सव रूपी अमृत का समुद्र श्री राधा रानी रूपी महानदी में बह रहा है। यहाँ राधा रानी को एक महानदी का रूप रूपक दिया गया है। ये जो महाप्रेम है ये बड़ा प्रबल है, असीम है। इसी प्रेमामृत के प्रवाह की आश्रयभूत महानदी है श्री राधा रानी। यानी इस प्रेमामृत की धारा जहाँ से निकली है वो महानदी श्री राधा रानी, वो उद्गम स्थल श्री राधा रानी ही है। इसी भाव को श्लोक संख्या 172 में पूर्व में कहा जा चुका है कि वहाँ उस श्लोक में राधा रानी को समुद्र का रूपक बांधा गया है और यहाँ राधा रानी को बस अंतर इतना है कि विशाल नदी के रूप में यहाँ श्री राधा रानी का रूपक बांधा गया है। बाकी इन दोनों पद्यों का जो भावार्थ है वो प्राय प्राय समान है।
तो अब नदी रूपक श्री राधा रानी का वर्णन कर रहे हैं, अर्थात श्री राधा रानी रूपा महानदी कैसी हैं? तो बोले क्रीड़न मीनद्वयाक्षा, जिनकी आंखें दो मछलियों की तरह उस प्रेमामृत के महानदी में खेलती रहती हैं। राधा रानी स्वयं कृष्ण प्रेमामृत के समुद्र की नदी हैं, यानी उस नदी में समुद्र कहने से आशय ये है कि बड़ी अगाधता है, उसे कोई पहचान नहीं सकता है कि वो महाप्रेमामृत का तल कहाँ है या ओर छोर कहाँ है। तो ऐसी उस महानदी में उनकी जो आंखें हैं वही दो मछलियां हैं जो खेल रही हैं। अब खेलने के लिए दो की जरूरत होती है, इसलिए दोनों आंखों का वर्णन। दोनों आंखें कैसी हैं? बोले स्वभाव से ही चंचल हैं। तो यहाँ खेलने का जो बात कही है, नहीं तो केवल यही कह देते कि उनकी जो दो आंखें हैं वो मछली के जैसी हैं, पर कहा है उनकी आंखें मछलियों की तरह खेलती रहती हैं। इस खेलने के पीछे अभिप्राय छिपा है। खेलती क्यों है? प्रियतम की याद आने पर श्री प्रिया जी को अपने हृदय में लज्जा का अनुभव होता है और प्रियतम की लोलुपता के बीच अंदर ही अंदर एक संघर्ष छिड़ जाता है। उसके फलस्वरूप अनेक प्रकार के भाव राधा रानी में उदित होने लगते हैं, जो कि आंखों की चंचलता के रूप में प्रकट होते हैं। आपके अंदर कैसा भाव प्रकट हो रहा है, उस भाव के सबसे बड़े द्योतक हैं नेत्र। उस भाव को आंखों से पढ़ा जा सकता है। तो राधा रानी में है लज्जा और श्याम सुंदर में है लोलुपता। तो इन दोनों विपरीत भावों में जब आपस में संघर्ष होता है तो वो संघर्ष ही श्री राधा रानी के दोनों नेत्रों की चंचलता के रूप में प्रकट होता है। तब ऐसा लगता है कि दो मछलियां आपस में खेल रही हैं और उसी से श्री राधा रानी का जो निचला ओष्ठ है वो फड़कने लगता है। अधर से अभिप्राय यहाँ अधरोष्ठ का है। तो यहाँ प्रिया जी का जो ओष्ठ है वो फड़कने लगता है अपनी लज्जा को सोच के और प्रियतम के रस की लोलुपता को सोच के। स्फुरन का अर्थ है फड़कता हुआ, अथवा दूसरा अर्थ स्फुरन का ये भी है कि देदीप्यमान होता हुआ। तो यहाँ दोनों बात हैं, ओष्ठ फड़क भी रहा है और फड़कने से वो देदीप्यमान हो रहा है, चमक रहा है। कैसे चमक रहा है? गहरी लालिमा होने के कारण प्रिया जी का अधर रूप मणि विद्रुम की तरह चमक रहा है। मणि विद्रुम, विद्रुम मणि की तरह अधरोष्ठ जब फड़क रहे हैं तो चमक रहे हैं। तो पहले तो ग्रंथकार ने इतना ही कहना चाहा कि अधर में जैसे फड़कने की क्रिया होती है वैसे ही मणि में चमक होती है। फिर बाद में ग्रंथकार ने सोचा कि ये केवल चमक ही नहीं रहे हैं, इनमें चमक के साथ साथ बड़ी सुंदर लालिमा भी है। जब अधरों के रंग की याद आई तो ग्रंथकार ने विद्रुम शब्द का और समावेश कर दिया श्लोक में। अर्थात इन ओष्ठों में चमक तो है ही, पर कैसी चमक है? लालिमा लिए हुए चमक है। इसलिए इन ओष्ठों को विद्रुम मणि के जैसा कहा। जैसे विद्रुम मणि स्फुरित होती है, चमकती है, वैसे ही ये ओष्ठ चमक रहे हैं। अब मणि से अभिप्राय यहाँ खराद पर चढ़ाकर तराशे गए बहुमूल्य पत्थर से है, यानी कसौटी पर घिसी गई है ऐसी मणि, क्योंकि पेड़ से जो उतारा गया मूँगा होता है वो परिष्कृत अवस्था में नहीं होता, इसलिए देखने में इतना सुंदर भी नहीं लगता। पर वही जब मणि का रूप ले लेता है, उसको कसौटी पर कस दिया जाता है, तो उसकी सुंदरता और बढ़ जाती है। इसलिए केवल विद्रुम नहीं कहा, विद्रुम मणि कहा है, अर्थात विद्रुम जैसी लालिमा भी है और मणि जैसी चमक भी है श्री राधा रानी के अधरोष्ठों में। श्री राधा रानी के जब यहाँ नदी रूप का वर्णन कर रहे हैं तो ये विद्रुम मणि कहाँ से आ गया? तो बोले समुद्र में जैसे मणि मुक्ता आदि होते हैं, वैसे ही बड़ी बड़ी नदियों में और नदों में सुने जाते हैं, इसलिए यहाँ नदी रूपक में मूँगा का उल्लेख किया गया है। राधा रानी रूपी प्रेमामृत समुद्र की जो नदी है, नदियाँ सब रत्नों की स्थान होती हैं, उस नदी में उनके ओष्ठ जो हैं वो विद्रुम मणि की भांति चमक रहे हैं। फिर आगे वर्णन करते हैं, श्रोणी भारत द्वीपायांतम, द्वीपायाम जो श्री राधा रानी का श्रोणी भार है, नितंब भार है, वो किसी द्वीप के समान है। अमरकोश के अनुसार नदी का एक नाम भी द्वीपवती होता है, क्योंकि नदी में द्वीप होते हैं। द्वीप से यहाँ तात्पर्य है कि नदी के बीचों बीच उभरे हुए बालुका में बड़े बड़े जो पुलिन होते हैं उनको द्वीप कहा जाता है। तो जितनी बड़ी नदी होगी उतना बड़ा ही उसका द्वीप होगा। तो श्री राधा रानी की जो विशालता है, महाप्रेमामृत का समुद्र उस नदी में कहा है, तो इसी से पता चलता है कि ये जो नदी है बड़ी गहरी है। अब जितनी गहरी नदी होगी उतना बड़ा उसके अंदर द्वीप भी होगा। तो यहाँ प्रिया जी हैं बहुत सुकुमार, इसलिए उनके श्रोणियों को भार कहा है कि उनके नितंब उन्हें भार रूप प्रतीत होते हैं। भारीपन जिस चीज़ में होता है तो वो विस्तृत भी होता है, विशाल भी होता है। तो इसमें विस्तार किस बात का है? तो बोले श्री राधा रानी के अंदर कृपा का जो भाव है, छलछलाती हुई जो कृपा भाव है, उसी का विस्तार है। उसी के कारण, क्योंकि श्री राधा रानी में जो कृपा भाव भरा हुआ है, उसी के कारण यहाँ श्रोणी को भार रूप कहा गया है। यहाँ और कोई भारीपन नहीं है, ये कृपा का ही भार है। तो यौवन रूपी नदी में नहाने वाले, आगे वर्णन कर रहे हैं, लावण्य के एकमात्र जो काम रूपी हाथी के दोनों गंडस्थलों का जैसा भराव होता है, उसी प्रकार के भराव से युक्त श्री प्रिया जी के दोनों वक्षस्थल हैं, जिसको यहाँ ग्रंथकार कह रहे हैं स्मर कलभ कटारोप वक्षोरुहायाह, जो लावण्य के एकमात्र स्थान है, अर्थात सारा का सारा शरीर का लावण्य ऐसा लगता है कि श्री वक्षस्थल में ही आकर सिमट गया है। कामदेव को यहाँ हाथी के बच्चे का रूपक दिया है, उपमा दी है। तो इससे यहाँ प्रतीत होता है कि इस समय श्री प्रिया जी के श्री अंग में दिव्य काम का आवेश भरा हुआ है। प्राकृत काम नहीं, दिव्य काम आवेश में प्रिया जी भरी हैं।
और गहरे गंभीर आवर्त नाभि, गहरे जल में पड़ने वाली भंवर की तरह श्री राधा रानी की नाभि है। यहाँ भी भंवर बनकर रस का चक्कर काटना कामावेश के कारण ही समझना चाहिए। कामावेश के कारण ही नाभि में रस की भंवरें पड़ रही हैं। दूसरी बात, प्रियतम के अगाध प्रेम के ज्वार की जब प्रिया जी को याद आती है तो प्रिया जी के अंदर कृपा उमड़ पड़ती है। तो जब कृपा के कारण श्री जी चल तो पड़ती हैं प्रियतम की ओर, पर दूसरी ओर से लज्जा उन्हें आगे बढ़ने से रोक देती है। तो इस तरह से दो विरुद्ध भाव जब एकत्र मिलते हैं तो उन भावों में पानी की सी भंवरी पड़ जाती है, जिसको यहाँ नाभि में रस की भंवरी कहकर कहा है कि प्रिया जी की नाभि जो है वो बड़ी गंभीर है, गहरी है, और उस नाभि में ऐसा लग रहा है जैसे रस की भंवरें पड़ रही हैं। तो यहाँ सखी ने बड़ा सुंदर श्री राधा रानी का इस तरह से स्वरूप का वर्णन महानदी का रूपक लेकर किया है। ऐसी जो बहल हरि महाप्रेम पीयूष सिंधु, जिन श्री राधा रानी के अंदर निरंतर बहने वाला हरि महाप्रेम अमृत का जो समुद्र है, ऐसी उन श्री राधा रानी के चरण कमलों की सेवा की योग्यता को मैं ढूंढ रही हूँ। अर्थात श्री जी मुझे अपने चरणों की सेवा में अधिकृत कर लें, योग्य बना के मुझे स्वीकार कर लें। तो यहाँ सखी ने इस श्लोक का वर्णन एक विशेष अभिप्राय से किया था, श्री जी की सेवा की योग्यता पाने के लिए। जैसा हम लोग पूर्व में सुन चुके हैं कि श्री जी की सेवा की योग्यता पाने के लिए पहले श्री जी का ध्यान करें, तो ध्यान कैसे होना चाहिए, तो उस ध्यान को यहाँ बताया गया था। पर यहाँ ध्यान देने योग्य बात यही है कि बाद में उस सेवा का वर्णन भी सखी को करना चाहिए था जिस सेवा की योग्यता वो चाहती है। अब उस सेवा का वर्णन करना तो चाहिए था जिसकी वो योग्यता चाह रही है, परंतु ऐसा वर्णन न करके राधा रानी के सुख में ही सुखी रहने की भावना के कारण श्री जी की ही प्रेरणा से उसने अपने द्वारा की गई प्रियतम की सेवा का वर्णन आगे कर दिया है। अब तक मांगती आ रही थी कि मुझे श्री जी के चरण कमलों की सेवा की योग्यता मिले, योग्यता मिले, तो श्री जी की सेवा का वर्णन करना चाहिए था, पर वर्णन कर रही है अगले श्लोक में कृष्ण की सेवा का। ऐसा क्यों? क्योंकि राधा रानी भी अपनी सेवा से उतनी प्रसन्न नहीं होंगी जितनी कि कृष्ण सेवा से। और उसी कृष्ण, उस कृष्ण सेवा को सखी बता रही है आगे के श्लोक में कि मैंने राधा रानी से ही सीखा है कि सेवा कैसे करनी चाहिए। श्री प्रियतम की प्रिया जी से सुंदर सेवा कौन कर सकता है? और प्रिया जी की प्रसन्नता भी इसी में है कि उनके द्वारा सीखी गई प्रियतम की सेवा ही मैं निरंतर करती रहूं, इसी से प्रिया जी प्रसन्न होती हैं। यहाँ आसज्य भाव प्रियतम और आसक्त भाव श्री प्रिया जी में दिखाई दे रहा है। तो यहाँ श्री राधा रानी सखी को सेवा करना सिखा रही हैं। वो चाहती तो थी कि श्री जी के चरण कमलों का दास्य उसको, उसकी योग्यता मिले, पर राधा रानी उससे भी अधिक प्रसन्न जिस सेवा से होती हैं उस सेवा को यहाँ श्री राधा रानी सखी से अपनी सेवा न करा के प्रियतम की सेवा उसको सिखा रही हैं, जिसका श्लोक संख्या 242 में उसने वर्णन किया है। माला ग्रंथन शिक्षया मृदु मृदु श्रीखंड निर्घर्षणा देशोनाद्भुत मोदकादि विधि कुंजांत सम्मार्जनैः वृंदारण्य रहस्थलीषु विवशा प्रेमार्ति भारोद्गमात् प्राणेशं परिचारकै खलु कदा दास्या मयाधीश्वरी। यहाँ वह सखी वर्णन कर रही है कि श्री वन के निभृत निकुंज में विराजती हुई अपने प्रिय की प्रेम क्रीड़ा के भार के उदय से विवश स्वामिनी श्री राधा मुझे पुष्पमाला गूंथने की शिक्षा देती हुई धीरे धीरे कोमल चंदन घिसने का उपदेश देती हुई, अद्भुत मोदक आदि बनाने की विधि बताती हुई, कुंज प्रांत के भीतर बुहारी लगाने की आज्ञा देती हुई, सेवा संबंधी विस्तृत कार्य में कब दासी रूप से मुझे स्वीकार करेंगी? अर्थात इन सब सेवाओं की मुझे शिक्षा देते हुए कब एक कुशल दासी के रूप में प्रतिष्ठित कर देंगी? कुछ भी सीखना हो या जानना हो तो सबसे पहले सीखने वाले को चाहिए कि वो अज्ञ बन जाए, ऐसा बन जाए जैसे वो कुछ जानता ही नहीं है। यदि आप पूर्व में ही सब कुछ जानते हैं तो कहीं सीखने की क्या आवश्यकता है? तो यद्यपि ये सखी यहाँ सब कार्यों में बड़ी कुशल है, पर यहाँ श्री जी से शिक्षा पाने के लिए वो बिल्कुल ऐसे बन गई जैसे कोई एकदम नौसखिया चली आई है, जैसे उसको कुछ आता जाता ही नहीं है। तो यहाँ श्री जी का विलक्षण रूप दिखाया है, स्वामिनी रूप नहीं, सेविका रूप यहाँ श्री जी का दिखाया है, क्योंकि इसी में प्रेम की पूर्णता है। वे स्वयं अपने हाथ से कर कर के सेवा सिखाती हैं सखियों को। इससे स्पष्ट होता है कि सिखाने वाला केवल आज्ञा ही न दे, करके दिखाए। सखी ने सब कुछ जानते हुए भी ऐसा भाव अपना लिया, मानो मैं एकदम नौ सखिया हूँ, मैं कुछ जानती नहीं हूँ, अपनी स्वामिनी के पराधीन हूँ, बस इसी मेरे अंदर तो यही योग्यता है कि वो जैसे मुझे नियंत्रित करेंगी मैं वैसे वैसे करती चली जाऊंगी, न मैं कुछ जानती हूँ और न मेरे अंदर कोई योग्यता है। तो यहाँ प्राणेशम परिचारकई खलु कदा दास्या मयाधीश्वरी, मेरी अधीश्वरी मेरी स्वामिनी अपने प्राणेश की परिचार्या परिचारिका अर्थात उनकी सेवा मुझे कब प्रदान करेंगी या कब सिखाएंगी। कैसे हैं? बोले प्राणेश हैं वे, उनके परम प्रेम पात्र हैं। प्राणों से अधिक प्रिय कोई नहीं होता है। प्राणों से अधिक प्रिय संसार में अगर किसी को कोई है तो प्रिया जी को प्रियतम है और प्रियतम को प्रिया जी हैं। बाकी प्राणों से अधिक प्रियता संसार में कहीं घटित नहीं हो सकती है। तो ऐसे प्राणेश प्यारे की माला गूंथने की आज्ञा देके, शिक्षा प्रदान करके ये सब सेवाएं मेरे से कब श्री जी कराएंगे? तो यहाँ जो खलु शब्द है, खलु कदा दास्या मयाधीश्वरी, ये शब्द यहाँ जिज्ञासा के अर्थ में है। अर्थात सखी ये जानना चाहती है कि इस प्रकार के आदेश या इस प्रकार की शिक्षा राधा रानी से कभी मुझे मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी।
तो इस तरह की जिज्ञासा उसके मन में है। तो सखी पहले ही एक तो सेवा में लगी हुई थी, फिर राधा रानी ने उन्हें विविध सेवा कार्य संपादन के लिए प्रेरित किया। उसका कारण है कि इतने सारे कार्य राधा रानी उस सखी को सिखा रही हैं, क्योंकि उस समय प्रेमारती भारोद्गमात विवशा, प्रियतम के प्रेम की पीड़ा के दबाव से श्री जी विवश थी उस समय। यद्यपि प्रियतम उस समय साथ ही थे, किन्हीं किन्हीं महानुभावों का मानना यह है कि जब प्रियतम चले जाते हैं, विरह दशा में श्री जी होती हैं, तब प्रियतम की सेवा करा करा के इस तरह से प्रिय की, प्रियतम की स्मृति से, स्मृति में अपना समय व्यतीत करती हैं। यदि संयोग की अवस्था में देखें तो उस समय प्रियतम प्रिया जी के साथ ही थे, फिर भी माला आदि धारण कराते समय के आनंद का स्मरण ज्यों ही प्रिया जी को हुआ कि जब मैं प्रियतम को माला धारण कराऊंगी उस समय जो आनंद होगा, उस आनंद की याद करने मात्र से श्री जी को ऐसी प्रेम की उत्कंठा बढ़ी है कि बड़ी एक तो सुकुमारांगी हैं, बड़ी सुकुमार हैं, तो वो जो उत्कंठा थी वही एक टीस बन गई, एक वेदना बन गई, इसलिए उसको यहाँ आरती शब्द कहा है कि यही एक पीड़ा बन गई। अथवा प्रियतम के पास न होने पर इन सब कार्यों को श्री प्रिया जी कर कर के समय बिताती हैं, इसलिए प्रेमारती भारोद्गमात विवशा उनको कहा गया है। तो श्री कृष्ण का ये प्रण था कि मैं राधा रानी के द्वारा जो व्यवहार में लाई गई माला है, अर्थात जो श्री जी की पहनी हुई माला है, सुगंधित द्रव्य आदि है, उसी को प्रसादी रूप में ग्रहण करूंगा। अर्थात श्याम सुंदर कोई नई वस्तु धारण नहीं करते, श्री जी जो धारण कर लेती हैं उसे ही प्रसादी रूप में धारण करते हैं, ये कृष्ण का प्रण है। अब प्रिया जी ने माला बनवाई, नई माला सखी से, और सखी को कहा इसे प्रियतम को धारण करो, धारण करा दो। किंतु प्रियतम ने अत्यंत आदर भाव से उसे हाथ में लेकर पहले प्रिया जी के गले में पहना दिया। तब माला की शोभा और प्रियतम के स्नेह को देखकर राधा रानी में ऐसा कृपा भाव उमड़ा कि उसके बाद अनिवार्य रूप से आलिंगन जो होने वाला था उसके फलस्वरूप जो आनंद मिलता उसी की याद करके प्रिया जी उस समय विह्वल हो गईं। अर्थात ये सब घटनाक्रम हुआ नहीं, केवल प्रिया जी याद कर रही हैं और उसकी स्मृति मात्र से वे विह्वल हो गई हैं। जबकि उस समय साक्षात रूप से राधा रानी सखी को माला पिरोना सिखा रही थी कि इस तरह से माला बनाई जाती है, पर माला सखी लेके जाएगी, प्रियतम मुझे पहनाने लगेंगे, मैं प्रियतम को माला पहना दूंगी, उस समय प्रियतम के साथ जो आलिंगन होगा, उसका जो सुख होगा, उसी की याद करके यहाँ प्रिया जी विह्वल हो गईं और सोचने लगी, हाय वो समय कब आएगा जब माला के कारण उत्पन्न होने वाले आनंद को प्रियतम मेरे लिए सुलभ कर देंगे। अब शिक्षण की व्याख्या करते हैं, माला ग्रंथन शिक्षया, शिक्षण की व्याख्या करते हैं। माला गूंथने की शिक्षा कैसे सखी को दे रही हैं राधा रानी। सखी को सिखाती हैं, देख कोमल फूलों के बीच में बड़ी चतुराई के साथ नरम रम नरम पत्तियों को जोड़ लेना चाहिए, जिससे माला में एक विविधता पैदा हो, सुंदरता बढ़े।
बीचों बीच सुंदर फूलों का एक गुच्छा बनाना चाहिए, जो जिसको देखने से संयोग भावना उद्दीप्त हो। और माला ऐसी होनी चाहिए जो वक्षस्थल पर पहनने में कठोरता का आभास जिसमें न हो, यानी कठोर न लगे, पहनने वाले को कोई उससे श्रम न हो। इसके अतिरिक्त हाथ पकड़ पकड़ के सखी को समझा रही हैं, ऐसे नहीं, इस फूल को ऐसे पिरो, इसको ऐसे बनाओ। ये कहते स्वयं पिरो पिरो कर बता रही हैं, आवश्यक निर्देश दे रही हैं, देख मैं जैसा कह रही हूँ वैसी ही माला बनाना। अब जो स्वामी चतुर होते हैं, उनकी ये आदत होती है कि जब कोई अत्यंत निपुण सेवक काम कर भी रहा हो तो भी वे उसके हाथ से ले लेकर उस सेवा में स्वयं हाथ बटाने लगते हैं, क्योंकि उनको अपनी चातरी प्रकट करने में बड़ा स्वाद आता है और दूसरों पर कृपा करने की उनकी आदत पड़ जाती है। इसलिए यहाँ भी राधा रानी उसी तरह से अधीर हैं कि कथनचित सखी के द्वारा कोई भी त्रुटि हो गई तो प्रियतम को ये माला कितनी कठोर लगेगी। बार बार उसके हाथ से उस माला को ले लेती हैं और सिखाती हैं, इसको ऐसे नहीं ऐसे बनाओ। दूसरी बात यह भी है कि विश्वास पात्र एवं मन की बात समझने वाले व्यक्ति जब साथ में सेवा कर रहे हों तो बिना किसी संकोच के हार्दिक भाव भी प्रकट किए जा सकते हैं। तो यहाँ ये सखी बड़ी विश्वसनीय है तो अपने हृदय की सब बात, क्योंकि कपट तो राधा रानी में है ही नहीं, अपनी सखी को कह देती हैं, देख ऐसी माला बना जिसमें बड़ी चटक आए और उसे पहनने वाला एक बड़े चाव का अनुभव करे। तो उस तरह से श्री राधा रानी सखी को बता बता कर शिक्षा दे देकर माला बनवाती हैं। फिर मृदु मृदु श्रीघंट निर, श्रीखंड निर्घर्षणा, फिर चंदन घिसना सिखाती हैं। एक तो चंदन प्रकृति से वैसी कोमल होता है, ठंडा होता है, उसे भी श्री जी सिखा रही हैं धीरे धीरे घिसो, धीरे धीरे घिसने से चंदन और कोमल हो जाता है। इसीलिए यहाँ दो बार मृदु मृदु शब्द का प्रयोग किया है, अर्थात बार बार श्री जी देख रही हैं कि ठीक से घिस पा रही है या नहीं। चंदन घिसने की आज्ञा देते समय प्रिया जी प्रेम की पीड़ा से विवश हो गईं। माला गूंथने के प्रसंग की तरह यहाँ भी श्री जी प्रेम पीड़ा से विवश हो गईं। कैसे विवश हो गईं? श्याम सुंदर का प्रण था कि चंदन पहले जो प्रिया जी ग्रहण कर लेंगी, लगा लेंगी, उस प्रसादी चंदन को ही वे ग्रहण करेंगे। इसके अनुसार प्रिया जी की आज्ञा से सखी ने केसर मिश्रित चंदन भेंट किया था, तो उसे श्याम सुंदर ने स्वयं न लेकर अपने हाथ से प्रिया जी को लगाया। सखियां भी बड़ी चतुर हैं, वे जानती हैं अगर हम राधा रानी को पहले चंदन देंगी तो वे ठाकुर जी के लगा देंगे, इसलिए श्री जी को नहीं देती हैं, सब चीज़ पहले श्याम सुंदर को देती हैं ताकि श्याम सुंदर पहले उसे श्री जी को धारण कराएं और फिर प्रसादी रूप में स्वयं ले लें।
तो यहाँ चंदन सखी ने श्री कृष्ण को दिया और श्री कृष्ण ने उस चंदन को प्रिया जी को लगाया। पर ये तो बाद की बात थी, अभी तो प्रिया जी चंदन घिसना सिखा रही हैं, पर चंदन घिसना सिखाने की स्थिति में ही वो अपने बाहर और भीतर प्रियतम की लोलुपता और अपने द्रवित हो जाने के कारण चंदन के शीतल स्पर्श से आगे चलकर जो जो उनके सात्विक भाव उनके अंदर पैदा होंगे, शीतकार है, कंप है, रोमांच है, जो जो भाव उदित होंगे उन सब की याद करके ही प्रिया जी को प्रेम की पीड़ा से विवश हो गई। अर्थात जब प्रियतम मुझे चंदन लगाएंगे उस समय जो सुख प्रिया जी को होगा उसी सुख की स्मृति से प्रिया जी यहाँ विवश हो जाती हैं। तो प्रियतम ने यहाँ केसर, कस्तूरी, चंदन इन विविध रंगों से प्रिया जी की सुंदर मुख पर, वक्ष पर, चरणों में पत्रावली की रचना की और जिससे श्री वक्ष की शोभा बढ़ी। प्रिया जी ने उसको निहारा तो प्रिया जी को ऐसा आनंद मिला कि कृपा उमड़ आई और उसके आवेश में प्रियतम का उन्होंने आलिंगन किया। उसी आलिंगन की याद यहाँ चंदन घिसना सिखाते समय प्रिया जी को याद आ गई और श्री राधा रानी के अंदर उस समय वह प्रेम की पीड़ा जाग गई। तब श्री राधा रानी सखी को कहती हैं, देख सखी, इतने अच्छे से चंदन घिसना कि आलिंगन काल में जब श्री अंग मिले भी तो चंदन के सूख जाने पर अंगों में किसी तरह का खिंचाव नहीं होना चाहिए, अर्थात शरीर में वह चंदन का स्पर्श कठोरता का आभास नहीं कराए। जैसा कि गीत गोविंद में कहा है कि श्री राधा रानी और श्याम सुंदर जब परस्पर आलिंगन करते हैं तो जो रोमांच भी होते हैं वो रोमांच भी विघ्न बन जाते हैं, यानी रोमांचित होना भी वहाँ असह्य है, इतने कोमल जिनके श्री अंग हैं। इसलिए बार बार सखी को कह रही हैं, इस चंदन को मृदु बना और इसको कोमल बना। फिर अद्भुत मोदकादि विधि भी, फिर तीसरी सेवा सखी को श्री राधा रानी अपने हाथ से लड्डू बनाना सिखाती हैं, क्योंकि प्रियतम को लड्डू बहुत प्रिय हैं। आदि शब्द से और भी जो मिष्ठान्न हैं, जैसे चंद्रकला है, फैनी आदि मिठाइयाँ हैं, और भी जो प्रियतम को वो रुचिकर भोज्य खाद्य पदार्थ हैं, वो सब श्री जी अपने हाथ से बना बना के सखी को सिखाती हैं। उसमें भी अद्भुत मोदक आदि, ये लड्डू साधारण नहीं है, अद्भुत हैं, अर्थात विशेष प्रकार की विधि से ये बनाए गए हैं, जिनको लोक में कोई जान नहीं सकता है। दूसरी दूसरी चीज़ों को, रसों को इसमें सम्मिश्रित किया, मिलाया गया है, जिससे उन लड्डुओं में एक विशेष स्वाद आ जाए, ऐसा कि खाने वाले की समस्त इंद्रियां खिंचकर केवल वहीं केंद्रित हो जाएं, लड्डू के अलावा उस समय कुछ याद ही ना रहे और वो सिर हिला हिला के उसकी प्रशंसा करता रहे। ऐसे अद्भुत लड्डू राधा रानी बनाती हैं। विधि से तात्पर्य है, यहाँ लड्डू बनाने की क्रिया को श्री जी स्वयं करके दिखाती हैं। विधि माने स्वयं उसका विधान करती हैं, स्वयं बना बना के दिखाती हैं, इस तरह से लड्डू को बना।
तो यहाँ भी पहले की तरह प्रियतम के साथ एक थाली में भोजन करने के आनंद को मन के द्वारा प्रत्यक्ष अनुभव करते हुए राधा रानी सखी से कहती हैं, लड्डू बनाना सिखा रही हैं, पर लड्डू से जो लीला स्मरण हो रही है, जो आनंद मिल रहा है, उसमें श्री जी डूब जाती हैं और डूब के सखी को कहती हैं, लाल जी को लड्डू खिलाओ। इस पर प्रियतम पहले स्वयं लड्डू के स्वाद की परीक्षा लेते हैं और फिर प्रिया जी के मुख में अर्पित करते हैं। देखते हैं ये लड्डू श्री जी के भोग लगाने योग्य है या नहीं है। तो उस लड्डू को पहले स्वयं खाते हैं, श्याम सुंदर फिर प्रिया जी के मुख में देते हैं। प्रिया जी जब उसे आधा खा लेती हैं, तब बचे हुए आधे भाग को प्रियतम लेते हैं और स्वाद की बड़ी सराहना करते हैं। अरे जब ये लड्डू बना था तब तो इतना स्वादिष्ट नहीं था, पर प्रिया जी के खाने से तो इसमें अद्भुत स्वाद झर रहा है। अवश्य ही राधा रानी के मुख रूपी सुधा के स्पर्श से ही इसमें एक विलक्षण प्रभाव पैदा हो गया है और इसका साक्षी तो मेरा हृदय ही है। अर्थात श्री जी के प्रसादी जो मुख का लड्डू है, उस लड्डू को जिसने खाया है वही हृदय उसके स्वाद का अनुभव कर सकता है, अन्य नहीं। तो ये सुन के फिर प्रिया जी श्याम सुंदर के प्रति कटाक्ष करती हैं। इन सब अनुभवों को सहृदय जन ही जान सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इस प्रकार लड्डुओं का भोग लगाने से पूर्व ही अपनी भावी प्रेमोत्कंठा की याद करके प्रिया जी विभोर हो जाती हैं। फिर अगली शिक्षा राधा रानी सखी को देती हैं। ये सब सिखाती जा रही हैं और इन इन क्रियाओं से उत्पन्न होने वाला जो भावी आनंद है उसकी स्मृति में श्री जी विह्वल भी होती जा रही हैं। कुंजांत सम्मार्जन है। इसके बाद कुंजों के अंत अर्थात जो मध्य भाग है, अर्थात जो अंतरंग रहस्यात्मक लीलाओं का स्थल है, उन लीला स्थलों को राधा रानी सखी को झाड़ना बुहारना सिखाती हैं। झाड़ना भी एक कला है। जहाँ कुंजों के भीतर कुंज मंडप बना हुआ है, अब वहाँ लीला काल में फूल बिछाए जाते हैं, कहीं पुष्पों का पराग बिछाया जाता है, कहीं पत्तियाँ बिछाई जाती हैं। तो इस तरह से श्री राधा रानी सिखाती हैं कि देखो, आंगन की भूमि को तो सींकों से बनी हुई बुहारी से साफ करो, और जो कुंज मंडप बना हुआ है वहाँ जो फूलों का पराग बिछा है और उन पर पत्तों पर जो धूल पड़ी हुई है उसको कपड़े से झाड़ो। और इन सब मंडपों में जो सुंदर सूक्ष्म स्थल हैं, जहाँ जहाँ बुहारी नहीं पहुँच सकती है वहाँ पराग के महीन कणों को फूंक मार मार के उड़ाओ। तो इस तरह से सूक्ष्मता से सफाई करना और बुहारने के जो बहुत से तरीके होते हैं, यहाँ मार्जनी शब्द में बहुवचन का प्रयोग हुआ है। केवल झाड़ू से बुहार देना नहीं, कोई स्थान कपड़े से पोंछा जाता है, कोई स्थान जहाँ झाड़ू नहीं पहुँच सकती है वहाँ पराग को फूंक से उड़ाया जाता है। इस तरह से बहुत प्रकार से बुहारी लगाना, उस कुंज मंडप को साफ करना प्रिया जी सिखा रही हैं और आदेश करती हैं, अच्छे से सफाई करो, क्योंकि तुम जानती हो कि यहाँ विहार के पहले प्रियतम स्वयं फूलों का बिछौना, आसन, शैया बुहारने का काम स्वयं प्रियतम अपने हाथों से करना चाहते हैं। कुंज वीथी उपासते पहले शब्द आ चुका है कि इन कुंज गलियों की स्वयं कृष्ण उपासना करते हैं।
और राधा रानी जानती हैं कि उनके कुंज में आने से पहले ही श्याम सुंदर सब यहाँ परिष्कार कर देते हैं। तो श्री जी सखियों को सिखाती हैं कि प्रियतम को ऐसा न करना पड़े, उनके आने से पहले ही तुम इन सब कार्यों को कर दो। तो श्री राधा रानी सखियों को सिखा रही हैं कैसे कुंजों की सफ़ाई करें ताकि कुंज वीथी के उपासक को थोड़ा सा भी परिश्रम न करना पड़े। तो कुंज तो सखियाँ साफ़ कर देती हैं, कुंज का इस प्रकार से परिष्कार किया जाने के बाद प्रियतम लंपट की तरह प्रिया जी के स्वागत के लिए पत्तों की बिछावन होने पर भी मार्ग में अपनी पलकें बिछाकर प्रिया जी का स्वागत करते हैं। अब श्याम सुंदर जब देखते हैं कि सारी सफ़ाई तो राधा रानी ने सखियों से करा ली, तो हम आकर यहाँ क्या करें? तो जिन, जिस मार्ग पर सखियों से राधा रानी ने सुंदर फूलों, फूल बिछवाए हैं कि यहाँ से श्याम सुंदर आएँगे, उस मार्ग पर श्री श्याम सुंदर राधा रानी के स्वागत के लिए अपनी पलकें बिछा देते हैं कि यहाँ से श्री प्रिया जी अभिसार के लिए पधारेंगी। तो एक से एक बढ़कर सेवा करने वाले हैं। प्रियतम उस समय अनुनय विनय करेंगे, खुशामद करेंगे, तब प्रिया जी अपनी कृपा का विचार करके भौहें मरोड़ लेंगी कि मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता, आप ऐसा क्यों करते हैं। बाद में श्री जी के अंदर कृपा भाव उमड़ आएगा, तब वे आलिंगन प्रदान करेंगी। तो इन सब बातों का स्मरण करते ही प्रिया जी सोचती हैं, हाय प्रियतम मुझे चतुराई से मीठी मीठी बातें बना के हर बार फुसला लेते हैं, और तब वे प्रेम की पीड़ा के भार से विवश हो जाती हैं। तो इस तरह ये समझना चाहिए कि प्रियतम को माला गूंथते, चंदन घिसते, लड्डू बनाते, कुंज प्रदेश को बुहारते आदि देखकर ही प्रिया जी सखी को इन सब कामों की आज्ञा देती हैं। अर्थात ये जो जो भी काम प्रिया जी ने सखियों को सिखाए हैं, ये सब काम श्याम सुंदर करते हैं। तो श्याम सुंदर को ये कार्य न करने पड़े, इसलिए राधा रानी इनकी विशेष शिक्षा सखियों को देती हैं। पर उधर श्याम सुंदर सेवा करना नहीं छोड़ते, इधर सखियाँ नहीं छोड़ती। तो इस तरह से अपनी अपनी सेवा में उत्कर्ष दिखाते हैं। और कैसे श्रेष्ठ सेवा हो सकती है? सखियाँ अपनी सेवा का उत्कृष्टता दिखाती हैं, श्याम सुंदर अपनी सेवा की उत्कृष्टता दिखाते हैं। तो इस तरह से वृंदारण्य रहस्थलीषु, वृंदावन के ये जो एकांतिक कुंज निकुंज, जो एकांतिक प्रदेश हैं, इन प्रदेशों में श्री राधा रानी विराजमान होके इन सब लीलाओं में जो परम कुशल सखियाँ हैं, जिनको परम कुशल स्वयं श्री जी बनाती हैं, तो इस प्रकार की परिचर्याओं द्वारा राधा रानी मेरे साथ साथ प्राणेश के संबंध में कब प्रेम पीड़ा से विवश होंगी, शिक्षा देने के प्रसंग में प्रिया जी कब विवश होंगी, और उसके उपरांत उपरांत सखी कह रही है वे शिक्षा देते देते डूब जाएँगी और मैं शिक्षा प्राप्त करते करते तत्तल लीलाओं के स्मरण में डूब जाऊँगी। ऐसा समय कब आएगा?
तो जब प्रिया जी ने जब देखा कि प्रियतम ने माला, चंदन आदि को उन्हें अर्पित अर्पित कर देने के बाद ही स्वयं ग्रहण किया है तो उनकी इस दास्य वृत्ति से राधा रानी के हृदय में कृपा उमड़ आई और फिर उन्होंने प्रियतम की अभिलाषा को पूर्ण किया है, जिसका आगे के पद्य में वर्णन सखी करेगी कि प्रिया जी को प्रेमावेश में विह्वल देखकर प्रियतम ने पहले उन्हें सावधान किया है और फिर भुजाओं में भरकर श्री राधा रानी का आलिंगन किया है। उस समय प्रिया जी ने जिस तरह से क्रीड़ा की है, उस क्रीड़ा का वर्णन श्लोक संख्या 243 में सखी के द्वारा किया गया है। प्रेमोम्भोधि रसोल्लसत तरुणिमारंभेण गंभीर दृक् भेदम भंगी मृदुस्मितामृत नवज्योत्स्नांचित श्रीमुखी श्री राधा सुखधामनि प्रविलसद वृंदाटवी सीमनि प्रेयों के रति कौतुकानि कुरुते कंदर्प लीला निधि। श्लोक में राधा रानी का वह स्वरूप बताया है, जब कृपा भाव से उमड़कर श्री जी ने प्रियतम को उनका मनोरथ पूर्ण किया है। प्रेम समुद्र के रस से उल्लसित तरुणिमा के प्रारंभ के कारण जिनकी दृष्टि भंगिमा गंभीर बन गई है, यानी नया नया यौवन आया है तो राधा रानी की दृष्टि में गंभीरता आ गई है। उन विलास भंगिमा से युक्त मृदु मुस्कान अमृत की नई चांदनी से जिनका श्रीमुख शोभायमान हो रहा है, वही काम कलाओं की निधि श्री राधा सुशोभित वृंदावन की सुखधाम कुंज में प्रियतम के अंक में कौतुक सुशोभित भरी रति क्रीड़ा कर रही हैं। ऐसा सखी को साक्षात्कार हुआ है। इस समय श्री जी सखी को साकार फल के रूप में दर्शन दे रही हैं। कैसी श्री जी जो प्रेयों के अपने श्री प्रियतम के अंक में विराजी हुई हैं। कहाँ श्री वृंदावन की वृंदाटवी सीमनी प्रेयों के वृंदावन की सीमा में रति कौतुक कर रही हैं, प्रियतम की गोद में विराज के। प्रिया जी की प्रसन्नता का आवेश श्री वृंदावन की भूमि पर उतर आया है। उस समय प्रिया जी इतने प्रसन्न हैं, उस प्रसन्नता का आवेश वृंदावन की भूमि पर उतर आया और उसी से वृंदावन की शोभा बढ़ गई। आसक्त प्रियतम की इच्छा को अभी अभी पूर्ण किया था विहार के द्वारा। वृंदावन के पत्र पुष्प के वैभव में उसके कारण एक अपूर्व चमक आ गई। युगल को आनंद में देखकर वृंदावन के हर्ष का ठिकाना नहीं रहा। वृंदावन का हर्ष इतना बढ़ गया, उस भूमि का हर्ष, कि उसकी प्रसन्नता उसकी लता और वृक्षों के रूप में दिखाई देने लगी। लताएँ पुष्पित हो गईं, वृक्ष फलित हो गए। तो ऐसी स्थिति में वो वृंदावन फूलों की वाटिका बन गया। इसलिए उसको वृंदाटवी कहा है कि ये वृंदाटवी सीमा नहीं, वृंदावन टवी की सीमा में जब ऐसी स्थिति हुई है, प्रियतम, प्रिया प्रियतम के आनंद की बाढ़ आई है, तो पूरा का पूरा वृंदावन की जो स्थली है वो एक वाटिका बन गई। श्री वृंदावन स्थली की सीमा में प्राण प्यारे की गोद में प्रेम में उद्वेलित होने के कारण बिना किसी लज्जा संकोच के श्री प्रिया जी रति क्रीड़ा कर रही हैं। श्री वृंदावन की सीमा का उल्लेख बताने का ये कारण है कि वृंदावन वो भूमि है जहाँ गंभीर सघन प्रेम अपनी पराकाष्ठा पर पहुँच जाता है। ये बताने के लिए यहाँ वृंदावन की सीमा का उल्लेख किया गया है। जैसा कि सुधानिधि जी के पूर्व पद्य में कहा जा चुका है, राका नेति इस पद्य में कि पूर्ण चंद्र उदित होकर प्रेम सुधा की प्रकाश की किरणों से यदि अनंत ब्रह्मांडों को भर भी दें, अर्थात ऐसा कोई चंद्रमा हो जिससे किरणों की जगह अमृत बरसे और उस अमृत से वो अनंत ब्रह्मांडों को भर भी दे, तो भी श्री वृंदावन की सीमा में उसका क्षीण आभास ही दिखाई पड़ता है, क्योंकि राधा चंद्र ऐसा है, उसके आगे ये दिव्य चंद्र भी फीका पड़ जाएगा। तो पहले तो वृंदावन स्थली ही सुख परम की अवधि है। वृंदावन में अपने आप में एक विलक्षण सुख है। उसमें भी यदि वर्णी श्री राधा रानी आनंदघन श्री कृष्ण की भुजाओं में विराजमान हो, बिजली की चंचलता के जैसी चमक रही हो, फिर तो वृंदावन की खुशी का ठिकाना ही क्या होगा। कंदर्प लीला निधि, प्रियतम के तत्सुखी भाव को पूर्ण करने की अभिलाषा का नाम है कंदर्प। यहाँ काम की बड़ी सुंदर परिभाषा बताई है। श्याम सुंदर के तत्सुखी भाव को सर्वांश में पूर्ण करने की जो इच्छा है उसी का नाम काम है। ये स्वसुख की पूर्ति की इच्छा का नाम काम नहीं है, तत्सुख भाव की इच्छा की पूर्ति का नाम ही काम है। तो राधा रानी उस काम की लीला रूप संपत्तियों की निधि माने भंडार हैं। वात्स्यायन आदि मुनियों ने जो कामसूत्र में श्रृंगार रस की जिन जिन भाव तरंगों का उल्लेख किया है, वो सब श्री राधा रानी से प्रकट हुई हैं। उनसे उनकी मूल स्रोत स्रोत श्री प्रिया जी हैं। उन लीलाओं की अधिष्ठात्री राधा रानी हैं, अथवा चिंतामणि की भांति उन लीलाओं को प्रकाश प्रदान करने वाली हैं। इसलिए प्रिया जी को लीला निधि कह के ये सूचित किया है कि पुरुषायत आदि नायिका सुलभ सब रति विधाओं को राधा रानी जानती हैं। अर्थात श्री राधा रानी रति की उन विधाओं को जानती हैं जो रति विधाएँ कहीं दिखाई नहीं पड़ती, अथवा ये कहना चाहिए कि ये रति विधाएँ प्रकट ही श्री राधा रानी से हुई हैं। अब रति कौतुक के सहगामी अनुभावों का वर्णन कर रहे हैं तो राधा रानी को विशेषण देते हैं प्रेमाम्भोधि। समुद्र में जैसे जल इकट्ठा रहता है, इसी तरह से प्रेम का आधार यानी उसका अधिष्ठाता श्रृंगार रस है। लौकिक नायिकाओं में भी श्रृंगार रस की भावना पाई जाती है, कुछ कुछ प्रेम भी होता है, पर उसका लक्ष्य होता है शारीरिक संभोग। पर यहाँ तो प्रिया प्रियतम में प्रेम का अतल स्पर्शी और विशाल समुद्र बिना किसी भौतिक कामना के लहराता रहता है। यहाँ तो काम की गंध भी नहीं है। प्रिया जी की तरुणाई का प्रारंभ इसी प्रकार के श्रृंगार रस से उल्लसित रहता है। ये कैसी तरुणाई है? अभी यौवन की आरंभिक दशा है, अभी अभी यौवन आरंभ हुआ है, यानी समझ लो कि यौवन की देहली है। न तो पूर्ण रूप से यौवन आया ही है और न पूर्ण रूप से कौमार्य गया ही है।
तो किशोरी श्री राधा रानी प्रेम रस की मूर्ति तो पहले से ही हैं, किंतु चंद्रोदय से जैसे समुद्र में और हिलोरें उठ जाती हैं, वैसे ही प्रियतम के प्रेम के द्वारा उनके अंदर रस उछाल लेता रहता है। एक तो प्रेम रस की पहले ही मूर्ति है, पर प्रियतम के प्रेम से वह रस और उछलता रहता है। ठीक वैसे ही जैसे अग्नि के ताप से दूध में उफान आता है, पर उफान से जैसे दूध में दूध का कोई रूपांतरण नहीं रूपांतरण नहीं होता। दूध में उफान आता है तो दूध का रूप नहीं बदल जाता। वैसे ही श्री जी का जो प्रेम रस है, जब श्याम सुंदर के प्रेम से उसमें उफान आता है तो उस प्रेम का स्वरूप नहीं बदलता, प्रेम तो प्रेम ही रहता है, पर वह प्रेम बड़ा उत्कृष्ट हो जाता है। तो यहाँ यह दर्शाया है कि राधा रानी सीढ़ी दर सीढ़ी युवावस्था को प्राप्त हुई हैं और उसमें अवस्था सुलभ लुनाई भी है, जैसा कि दुनिया की नवेली वधुओं में भी देखा जाता है। तो उस अवस्था के अनुसार उनके अंदर जो अनुभाव आए हैं, जैसे तरुणी मारंभेण गंभीर दृग्भेदम, जब यौवन में प्रवेश किया है, उदीयमान यौवन में, तो राधा रानी की जो चितवन है, कटाक्ष है, उसमें एक गंभीरता पैदा हो गई है। अब नेत्रों की जो गंभीरता है उसको सहृदय जन ही जान सकते हैं। जैसे गहरे जल में डूबी हुई रत्न की कांति होती है, वैसी ही श्री जी की गंभीर दृष्टि की शोभा है। जब तक ये दृष्टि भंगियां प्रौढ़ न हो जाएं, तब तक सूक्ष्म दृष्टि से ही उन्हें पहचाना जा सकता है। बहुत सूक्ष्मता से ही कोई उनको, उस दृष्टि में तरलता भी होती है, वो ठहरी हुई भी होती है, कोमल भी होती है, कठोर भी होती है, झुकी हुई भी होती है, ऊंची भी होती है, घनीभूत भी होती है, द्रवणशील भी होती है। तो उत्साह के कारण उसमें चंचलता भी आती है, रसानुभूति के कारण ठहराव भी होता है, प्रियतम के दैन्य से प्रेरित होकर उसमें कोमलता भी होती है, लोलुपता के कारण उपेक्षा सूचक कठोरता भी होती है, हर्ष में वो दृष्टि मीठी भी होती है, आस्वाद में खट्टी भी होती है, और ईर्ष्या में वह कड़वी भी होती है, क्रोध में तीती होती है, स्नेह में चिकनी होती है, उपेक्षा में रूखी भी होती है। तो ये सब दृष्टि के अनेक भेद हैं जो बड़ी सूक्ष्मता से रसिक जनों के द्वारा जाने जा सकते हैं, जिनका आस्वादन श्री राधा रानी कर रही हैं। अब भृंगी मृदुरस्मितामृत, इसकी व्याख्या में कहते हैं, दृष्टि भेदों की सहायक रूप प्रिया जी की भंगिमा युक्त मुस्कान है। इस दृष्टि की शोभा को बढ़ा देने वाले वाली श्री जी की मुस्कान है। श्री जी सोचती हैं, क्या मैं अनहोनी बात कर रही हूँ, देख रही हूँ, जान रही हूँ। इस तरह का जब आश्चर्य श्री जी को होता है तो उस समय श्री जी के मुस्कान का जन्म होता है और उस मुस्कान की ज्योत्सना से वह श्री राधा रानी अद्भुत दिखाई देने लग जाती हैं।
अब तक अनुभव में नहीं आई ऐसी चांदनी से श्री राधा रानी के मुख की श्री यानी कांति व्याप्त है। अमृत के समान मुस्कान रूपी नई चांदनी से प्रिया जी का श्री मुख व्याप्त है, भरा हुआ है। इस तरह नवीन किशोर अवस्था तथा तरुणाई के उल्लास से उद्भूत होने वाले जो विध विध प्रिया जी के कटाक्ष हैं, मुस्कान हैं, उनकी शोभा का वर्णन यहाँ सखी ने किया है। और ये सब सखी अपने हृदय को साक्षी करके कह रही है, कोई कल्पनावाद नहीं है कि कल्पना कर ली और कह दिया। ये सब उसके हृदय ने साक्षात्कार किया है। और इस तरह से कुंज विहारिणी श्री राधा रानी के उस विलक्षण स्वरूप का वर्णन सखी ने किया। जय श्री राधे।
श्लोक संख्या एक सौ बहत्तर, श्लोक संख्या दो सौ इकतालीस। इन दो ही श्लोकों में श्री जी के सभी अंगों का वर्णन आता है। नेत्र, अधर, ओष्ठ, वक्षोज, नाभि, इसके का कई कारण हैं गंभीर होने के। और नाभि के बाद विहार स्थल, वो हरि महाप्रेम पीयूष सिंधु का प्राकृतिक शरीरों में मल होता है। बिहारी देव ने कहा, इनके मल मैथुन कछु नहीं, ये दिव्य देह बिहरत बनमाई। प्राकृतिक शरीरों में मूत्र आदि विकार होते हैं, लेकिन उन्होंने संक्षेप में कहा, मल तो है ही नहीं वहाँ बिहार में। इनके मल मैथुन कछु नहीं, ये दिव्य देह बिहरत मन माई। बिहार का जो वपु है, शरीर है, उसमें मल नहीं है, इसलिए वहाँ प्रेम के पीयूष का अमृत का समुद्र कहा गया। संसार में मूत्र सिंधु होता है।
इस श्लोक को दो बार कहा गया, एक सौ बहत्तर और दो सौ इकतालीस। इसका अर्थ किसी भी ग्रंथ में नहीं लिखा गया। जितनी टीकाएं हैं उन्होंने केवल समुद्र कह दिया, किंतु उन्हीं श्लोकों को दो बार कहा गया। इनका महत्व है। इसे पीयूष सिंधु ये प्राकृत शरीर नहीं होता है, विहार में अमृत सिंधु होता है। इन दो श्लोकों में बिहार की गुप्तता, श्री जी के बिहार अंग का वर्णन है। जय श्री राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे राधे। राधे श्यामा राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे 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 श्यामा राधे श्यामा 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 राधे राधे।
राधे कृष्णा राधे कृष्णा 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 राधे राधे। राधे श्यामा राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे।
Yeah.